दिन मैं तुझे रंगे हाथों गिरफ्तार करूंगा।
नंदू हॉस्पिटल के सामने खड़े होकर फूफू कर रहे?
बीवी बीमार है, अंदर है।
क्या हुआ भाभी को?
वही औरतों वाली बीमारी।
तुम्हारी बीमारी। ये सिगरेट कितने की है?
खर्चा इतना दस रुपए की।
दस रुपए की। और जेब में कितनी पड़ी?
एक और है।
मरने के लिए तेरे पास पैसे हैं, लेकिन बीवी को मौत से बचाने के लिए पैसे नहीं है।
क्या बक रहा है?
ये देख, मौत लिखी है इस पे, मौत। और ये सैनिटरी पैड पे जिंदगी। हंस मत। दो सिगरेट के पैसे से भाभी को ऐसी खतरनाक बीमारी जो माहवारी के वक्त गंदा कपड़ा इस्तेमाल करने से हो सकती है, उससे बचा सकता है। और सिगरेट ना पीने से अपने आप को भी खतरनाक बीमारी से बचा सकता है। यानी कि मौत के पैसे से दो जिंदगी खरीद सकता है तू, एक अपनी और एक अपनी बीवी की। सोच अब हंस। हीरोगिरी ये पीने में नहीं है, ये देने में है।
जानवर मूवी सुनील दर्शन द्वारा निर्देशित भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है। यह फिल्म 24 दिसंबर 1999 को रिलीज हुई है। इस फिल्म में Akshay Kumar, Karishma Kapoor और Shilpa Shetty प्रमुख भूमिकाओं में हैं। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी और इसने कुमार और Shilpa Shetty के साथ घटते करियर को पुनर्जीवित किया है। फिल्म 2004 में बंगाली में मस्तान के रूप में बनाई गई थी और 2001 में बंगाली बांग्लादेश में मुखोमुखी के रूप में बनाई गई थी। इस फिल्म को निर्देशित किया था सुनील दर्शन जी ने और इस फिल्म को लिखा है रॉबर्ट रॉबिन भट्ट के के सिंह ने और इसे निर्मित किया है सुनील दर्शन ने और इस फिल्म को अभिनीत किया है Akshay Kumar, Karishma Kapoor, Shilpa Shetty, मोहनीश बहली। छायांकन किया है समीर रेड्डी ने और इस फिल्म को संपादित किया है संजय संकाला और संगीत दिया है आनंद मिलिंदो ने और उत्पादन कंपनी श्री कृष्ण इंटरनेशनल और इसे वितरित किया है शेमारू इंटरटेनमेंट और यह मूवी रिलीज हुई थी 24 दिसंबर 1999 को। इसकी कार्यकारी समय एक सौ इकसठ मिनट है। देश, भाषा और इसके बजट की बात की जाए तो 45 मिलियन, अगर बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात की जाए तो 124 मिलियन की कमाई की थी। ये बात तो है उस समय की जब उसकी माँ भूख से मर जाती है तो अनाथ हो जाता है बाबू यानी कि Akshay Kumar को सुल्तान एक महत्वाकांक्षी स्थानीय अपराधी ले जाता है। सुल्तान ने अपने भतीजे अब्दुल के नेतृत्व में लड़कों के एक समूह को इकट्ठा किया, जिससे वो उसके लिए काम करने की प्रशिक्षित करता है। बाबू बड़ा होकर बादशाह बनता है, जो सुल्तान के लिए काम करने वाला एक पेशेवर अपराधी है। एक आभूषण की दुकान को लूटने के बाद बादशाह और अब्दुल को पुलिस पीछा करती है, लेकिन भागने में सफल हो जाते हैं। अगले दिन बादशाह सपना यानी कि Karishma Kapoor को देखता है, एक गरीब सड़क कलाकार पैसे के लिए गाना और नाचना। बादशाह उसके फटे और पुराने कपड़ों को बदलने के लिए उसे बड़ी रकम देता है और सपना उसमें दिलचस्पी लेने लगती है। घर लौटने पर बादशाह ने इंस्पेक्टर प्रधान को उसका इंतजार करते हुए पाया और दोनों एक दूसरे को धमकाते हुए शब्दों के युद्ध में उलझे हुए हैं। इंस्पेक्टर ने बादशाह की आपराधिक गतिविधियों को समाप्त करने की कसम खाई है। हथियारों के आदान प्रदान के दौरान बादशाह और अब्दुल को पुलिस पकड़ ले जाती है और उनका पीछा करती है। बादशाह के हाथ में गोली लग जाती है और अराजकता के कारण उनके दोनों वाहन दुर्घटनाग्रस्त हो जाते हैं। इंस्पेक्टर प्रधान अपनी कार में फंस जाता है और बादशाह उसे बाहर निकालने में मदद करता है। बचाए जाने के बावजूद इंस्पेक्टर बादशाह को गिरफ्तार करने की कोशिश करता है, जो भागने में सफल हो जाता है, लेकिन बुरी तरह से घायल हो जाता है। अब्दुल बादशाह को छोड़कर मदद लेने जाता है। सपना बादशाह को ढूंढती है और ठीक होने पर उसकी देखभाल करती है, उसे अपने घर ले जाती है। अब्दुल बादशाह का दौरा करता है और उसे शहर में पुलिस की बढ़ती उपस्थिति के बारे में अपडेट करता है। उसे अस्थायी रूप से सपना के साथ रहने की सलाह देता है। सपना के पास पैसे खत्म हो जाते हैं और उसके लालची चाचा उसे धोखा देते हैं, जो उसे बताता है कि उसने उसके लिए एक ऋण की व्यवस्था की है। इसके बजाय उसे पता चलता है कि उसके चाचा ने उसके साथ आदमी को शराब की बोतल के लिए बेच दिया, जो उसके साथ बलात्कार करने का प्रयास करता है। बादशाह ने उसे बचाने के लिए समय पर आता है और कहता है कि नियत के नियत ने उन्हें साथ लाया है। बादशाह सपना के सामने अपने आपराधिक जीवन को कबूल करता है और कहता है कि वो उससे शादी करने और शांति से रहने के लिए शहर और अपने अजीत को पीछे छोड़ने को तैयार है, लेकिन वो एक और काम करने का इरादा रखता है ताकि भविष्य के लिए उनके पास पर्याप्त पैसा हो जाए। एक गुप्त पुलिस मुखबिर के साथ सौदा करने के बाद अब्दुल को गिरफ्तार कर लिया जाता है और बादशाह को एक इमारत की छत पर घेर लिया जाता है, लेकिन वो भाग जाता है। इस बीच सपना के चाचा ने उन्हें और बादशाह के रिश्ते पर सवाल उठाते हुए उसे अपमानित किया। बादशाह सार्वजनिक रूप से सपना के लिए अपनी भावनाओं की घोषणा करता है और घोषणा करता है कि वो अगले दिन शादी करेंगे। मंदिर की ओर जाते समय बादशाह पुलिस मुखबिर से मिलता है, जिसने अब्दुल को गिरफ्तार किया था। गुस्से में आकर उसने उसे मार डाला और पुलिस के आने पर भाग गया। सपना अपनी शादी में खड़ी होने के कारण उसके समुदाय द्वारा उसका मजाक उड़ाया जाता है। उस रात बाद में बादशाह को एक बच्चा मिलता है जो एक ट्रेन दुर्घटना में बच गया है और मदद के लिए सपना के पास जाता है। सपना गलती से मान लेती है कि बादशाह एक शादीशुदा आदमी है और अपने ही बेटे को उसके पास लाया है। सपना के चाचा पुलिस को बुलाते हैं और बादशाह को सपना को सच्चाई बता बताए बिना बच्चे के साथ भाग जाते हैं। इस बीच बच्चे के व्याकुल माता पिता आदित्य और ममता अपने बेटे के लापता होने से निपटने के लिए संघर्ष करते हैं। बादशाह लड़के को एक मस्जिद में छोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन बाद में उसे गोद लेने का फैसला करता है। महीनों बीत जाते हैं और अब्दुल अभी भी पुलिस के साथ सहयोग करने से इनकार करता है। बादशाह को बंद करने से इंस्पेक्टर प्रधान का इनकार फाइल यह वादा करते हुए कि वो स्वीकार नहीं करेगा। बादशाह अपने आपराधिक जीवन को पीछे छोड़ देता है और बाबू लोहार के रूप में एक नया ईमानदार जीवन शुरू करता है। बाबू उस लड़के को पालने के लिए, पैसे कमाने के लिए कड़ी मेहनत करता है, जिससे वो राजू नाम देता है और अपना कहता है कि सात साल बाद राजू बड़ा हो गया है और स्कूल जाना शुरू कर देता है। ममता जो स्कूल की ट्रस्टी है, राजू से मिलती है और उसके साथ बन जाती है। यह महसूस नहीं करती कि वो उसका बेटा है। वो उसे उपहारों की बौछार करती है, जिससे बाबू नाराज़ हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि उनके बेटे को भौतिक चीज़ों से दूर किया जा रहा है। अब्दुल जेल से रिहा हो जाता है और सुल्तान के घर जाता है, जिसने यह मान लिया था कि बादशाह को भी कैद कर लिया गया है। अब्दुल ने संघर्ष निष्कर्ष निकाला कि बादशाह ने सौदे से पैसे चुरा लिए और उसे जेल में छोड़ दिया। सुल्तान बदला लेने के लिए कहता है और चाहता है कि बादशाह उसके लिए काम पर लौट आए। अब्दुल सपना को ट्रैक करता है, जो अब एक नाइट क्लब में बार डांसर के रूप में काम करती है और उसे पता चलता है कि उसे पता नहीं है कि बादशाह कहाँ है। जल्द ही अब्दुल को बादशाह की नई पहचान के बारे में पता चलता है और वह उसे पैसे और उसके गायब होने के बारे में बात करता है। बाबू सुल्तान से मिलता है और उससे कहता है कि वो अपना अतीत भूल कर उसे अकेला छोड़ दे, लेकिन सुल्तान ने मना कर दिया। अब्दुल का पीछा करने के बाद इंस्पेक्टर प्रधान बाबू के घर आते हैं और राजू से मिलते हैं और वो युवा लड़के के चरित्र से प्रभावित हो जाते हैं और बादशाह को आगे नहीं बढ़ने का फैसला करते हैं। एक स्कूल संगीत का कार्यक्रम के बाद आदित्य यानी कि राजू को घर ले जाते हैं और उसकी बचपन की तस्वीरें सामने आती हैं, जिसे से वो पता चलता है कि राजू उसका बेटा है। वह बाबू को अपने घर आमंत्रित करता है और अपने बेटे की वापसी के लिए विनती करता है, लेकिन बाबू राजू से अलग होने को सहन नहीं कर सकता और मना कर देता है। अब्दुल अपने अपमान का बदला लेने के लिए सपना को बादशाह को मारने के लिए मनाने की कोशिश करता है, लेकिन वो ऐसा करने में असमर्थ है क्योंकि वो ममता को अपने बेटे को वापस करने के लिए बाबू से विनती करता है। अपने बेटे की वापसी के लिए बेताब आदित्य बाबू को अदालत ले जाता है और राजू और ममता की पूरी हिरासत में होने का अधिकार जीत लेता है। बाबू राजू को बचाने के लिए जाता है, लेकिन उसकी संख्या बहुत अधिक है और वो एक पिंजरे में फंस गया है। सुल्तान अपने दो कुत्तों का उपयोग करके राजू को चोट पहुंचाकर बाबू को प्रताड़ित करने का इरादा रखता है। बाबू खुद को मुक्त करने का प्रबंधन करता है और राजू को कुत्तों से बचाता है। इस प्रक्रिया में अब्दुल और सुल्तान की हत्या कर देता है। बादशाह सपना के साथ फिर से जुड़ जाता है और वह राजू को सामूहिक रूप से पालने के लिए आदित्य और ममता के साथ रहने का फैसला करते हैं। जानवर मूवी में बादशाह बाबू लोहार के रूप में Akshay Kumar सुल्तान का दत्तक पुत्र राजू का दत्तक पिता है। सपना के रूप में है Karishma Kapoor, बादशाह की लव इंटरेस्ट। आदित्य कपाड़िया, राज आदित्य ओबराय उर्फ राजू, ममता और आदित्य के बेटे बादशाह के दत्तक पुत्र के रूप में हैं। ममता ओबराय के रूप में Shilpa Shetty हैं।
मोहनीश बहल आदित्य ओबराय के रूप में हैं। अब्दुल के रूप में आशुतोष राणा हैं। Ashish Vidyarthi इंस्पेक्टर अर्जुन प्रधान के रूप में हैं। जानी लीवर बजरंगी यानी कि बादशाह के दोस्त के रूप में हैं। सुल्तान के रूप में शक्ति कपूर बादशाह के दत्तक पिता हैं। सुल्तान के गुंडे के रूप में जीतू वर्मा, विशेष उपस्थिति के रूप में कादर खान, पुलिस मुखबिर के रूप में रामी रेड्डी और सपना की दोस्त के रूप में डाली बिंद्रा हैं। सपना के मामा के रूप में मलय चक्रवर्ती हैं। इस फिल्म में संगीत दिया है आनंद मिलिंदो ने और लिखा गया है आनंद मिलिंदो ने पहले लुटेरे और अजय में निर्माता सुनील दर्शन के साथ काम किया था। इस फिल्म के बाद दर्शन ने उनके साथ कभी काम नहीं किया, लेकिन आगे चलकर नदीम श्रवण, संजीव दर्शन और हिमेश रेशमिया को अपने भविष्य के प्रोजेक्ट के लिए साइन किया। संगीत 1999 के सबसे अधिक बिकने वाले एल्बमों में से एक हुआ और इस फिल्म में कुल नौ गाने हैं जो इस प्रकार हैं। गाना नंबर एक, मेरे सपनों के राजकुमार, इसे गाया है अलका याग्निक ने। नंबर दो, मेरा यार दिलदार, सुखविंदर सिंह, सोनू निगम, जसपिंदर नरूला, अलका याग्निक जी ने संगीत दिया है। नंबर तीन, तुझको ना देखो, उदित नारायण, सुनिधि चौहान जी ने संगीत दिया है। नंबर चार, अंगूरी अंगूरी, सपना अवस्थी जी ने आवाज़ दी है। नंबर पाँच, कसम से, उदित नारायण, अलका याग्निक जी ने गाया है। नंबर पाँच छः, पास बुलाती है, अलका याग्निक, सुनिधि चौहान जी ने संगीत दिया है। नंबर सात, जाने वालों जाने वालों, रामशंकर, सोनू निगम, अलका याग्निक जी ने संगीत दिया है। नंबर आठ, मौसम की तरह, मनहर उधास, अलका याग्निक जी ने अपने आवाज़ दी है। नंबर नौ, रिश्ता दिलों का, सुनिधि चौहान जी ने खूब अपने आवाज़ के द्वारा अपने स्वर को बुलंद किया है। अगर इस फिल्म के रिलीज और रिसेप्शन की बात की जाए तो रेडिफ की सुकन्या वर्मा ने इसे ना समझी का मामला कहा है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर व्यावसायिक रूप से सफल रही। जानवर को 2000 में सभी क्षेत्रों में टिप टॉप वीडियो द्वारा एन टी एस सी प्रारूप एकल डिस्क में डी वी टी पर रिलीज किया गया था। एक हाई डेफिनेशन डी वी डी संस्करण जिसमें ऑडियो और वीडियो को डिजिटल के रूप में बहाल किया गया था, बाद में शोरूम इंटरटेनमेंट द्वारा जारी किया गया था। जानवर की बॉक्स ऑफिस की सफलता के बाद जैसे कि उन्होंने अपने पिछले कामों के साथ दर्शन ने फिल्म के टेलीविज़न अधिकारों को बेचने से इनकार कर दिया। उनकी फिल्मों के बिना बिके उपग्रह अधिकारों का सामूहिक मूल्य वन मिलियन होने का अनुमान लगाया गया था। दर्शन ने अंततः 2017 में जी को अपनी फिल्मों के अधिकार बेच दिए और जानवर का प्रीमियम जी सिनेमा पर हुआ 2 दिसंबर 2017 को इसकी नाट्य विमोचन के 18 साल बाद। सुनील दर्शन एक भारतीय निर्माता, फिल्म निर्देशक, निर्माता और लेखक हैं जो बॉलीवुड उद्योग में काम करते हैं। अगर इनके जीवन की बात की जाए तो दर्शन ने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ सत्तासी में एक फिल्म निर्माता के रूप में की थी। इन्होंने फिल्म इंतकाम का निर्माण किया, जिसमें सन्नी देओल और अनिल कपूर ने अभिनय किया। उन्नीस सौ तिरानबे में फिल्म लुटेरे का निर्माण किया, जिसका निर्देशन उनके भाई धर्मेंद्र दर्शन ने किया, जिन्होंने फिल्म के साथ निर्देशन की शुरुआत की। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन किया और इसके बाद भाइयों ने कई बार सहयोग किया। सुनील ने खुद उन्नीस सौ छियानवे में एक्शन फिल्म अजय से निर्देशन की शुरुआत की। दर्शन ने फिल्म का निर्माण भी किया और फिल्म के लिए संवाद भी लिखा। फिल्म में सनी देओल और Karishma Kapoor ने अभिनय किया और जनवरी उन्नीस सौ सत्तानबे में महाराष्ट्र में एक थिएटर हड़ताल के बावजूद बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन किया। उन्नीस सौ निन्यानवे में दर्शन ने एक्शन ड्रामा जानवर का निर्देशन किया और निर्माण किया। फिल्म ने Akshay Kumar के साथ उनके पहले सहयोग को चिन्हित किया और फिल्म हिट हो गई। फिल्म में Karishma Kapoor और Shilpa Shetty ने भी अभिनय किया था। दर्शन की अगली फिल्म एक रिश्ता 2001 थी, जिसके उनके द्वारा निर्देशित और निर्मित किया गया था। फिल्म में अमिताभ बच्चन, Akshay Kumar, Karishma Kapoor और जूही चावला ने अभिनय किया था। यह साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक थी। इसे खूब सराहा गया और समीक्षकों ने इसकी सराहना की। उसके बाद इन्होंने अंदाज 2003 का निर्माण किया, जो एक बड़ी हिट थी। बरसात और दोस्ती फ्रेंड्स पावर 2005, जो विदेशों में साल की सबसे बड़ी हिट फिल्मों में से एक थी। उनकी सबसे हालिया फिल्म शका लाका बूम बूम ने बॉक्स ऑफिस पर खराब प्रदर्शन किया। सात साल के अंतराल के बाद दर्शन ने अपने बेटे शिव दर्शन को अपनी फिल्म कर ले प्यार कर ले 2014 में लॉन्च किया। फिल्म को भारतीय बॉक्स ऑफिस पर एक आपदा घोषित किया गया था। 9 दिसंबर 2017 को कुमार का 50वां जन्मदिन मनाने के लिए जी सिनेमा ने शनिवार की रात अक्षय के साथ वर्ल्ड प्रीमियम की मेज़बानी की। इसने Akshay Kumar की चार फिल्मों का प्रदर्शन किया, जानवर, अंदाज, एक रिश्ता और दोस्ती, फ्रेंड्स फॉर एवर। सभी का निर्माण और निर्देशन दर्शन ने किया था। अगर इनके फिल्मी बायोग्राफी की बात की जाए तो इन्होंने अपने करियर में अच्छा प्रदर्शन किया है। एक रिश्ता, the brand of love a relationship, the brand of love 2001 की भारतीय हिंदी भाषा की ड्रामा फ़िल्म है, जिसका निर्देशन सुनील दर्शन ने 18 मई 2001 को किया था। फ़िल्म में अमिताभ बच्चन, Akshay Kumar, राखी गुलजार, जूही चावला, Karishma Kapoor, मोहनीश बहल यह फ़िल्म थी, जिसमें बच्चन और कुमार ने साथ काम किया था। फ़िल्म की एक फैमिली ड्रामा है, जहां एक बड़े परिवार पर संकट आता है, जब पिता यानी कि अमिताभ बच्चन और बेटे Akshay Kumar के बीच विवाद हो जाता है। फ़िल्म ने वन मिलियन से अधिक की कमाई की, यूएस तेरह मिलियन विश्वव्यापी बॉक्स ऑफ़िस पर कलेक्शन किया। रिश्ता मूवी यह सफल व्यवसायी विजय कपूर और पत्नी और चार बच्चों के साथ खुशी से रहते हैं। उनका इकलौता बेटा अजय, जो विदेश में पढ़ता है और विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि प्राप्त कर चुका है, अब घर वापस आ गया है। राजेश पुरोहित परिवार में प्रवेश करता है और विजय और उसकी सबसे बड़ी बेटी प्रीति को कुटिलता से प्रभावित करता है, जबकि उसका मुख्य लक्ष्य अपने परिवार को गरीब बनाना और विजय के भाग्य पर कब्जा करना है। जल्द ही विजय उनकी शादी को मंजूरी दे देता है। इस बीच अजय को निशा थापर से प्यार हो जाता है। विजय उससे पहले पारिवारिक व्यवसाय में अनुभव हासिल करने के लिए मानता है कि हालाँकि वैचारिक मतभेदों के परिणामस्वरूप उनके बीच विवाद होता है। फलस्वरूप अजय अपना व्यवसाय शुरू करने के अपने निर्माण पर अडिग हैं। बाद में वो इसके लिए कर्ज देते हैं और गुस्से में विजय ने उससे बाहर निकल दिया निकाल दिया। अजय शादी करता है और निशा के साथ अपने नए घर में चला जाता है। विजय राजेश को सख्त बनाने के लिए पावर ऑफ़ अटर्नी पर हस्तक्षेप करवाता है और उसे अदालत को एक बड़ी राशि का भुगतान करने के लिए मजबूर किया जाता है, जिसके लिए वो असमर्थ है। इस प्रकार वो दिवालिया हो जाता है और उसका सारा भाग्य राजेश के पास चला जाता है। जैसे ही अजय को पता चलता है कि क्या हुआ, अजय को पता चलता है कि राजेश ने उसके और विजय के बीच बहस को उकसाया था। फिर वो विजय के करीब आने की कोशिश करता है, जिससे निराशा के साथ उसकी शादी संकट पैदा हो जाती है, जो अपने परिवार के साथ अजय के पुनर्मिलन से खुश नहीं है।
क्योंकि निशा नाम की लड़की से शादी करने से उनके बीच लगातार बहस के कारण वे अलग हो जाते हैं। उसे पता चलता है कि वो गर्भवती है और अजय घर लौट आता है। अब उसका मिशन अपने परिवार के भाग्य और विजय के विश्वास को वापस करना है, क्योंकि विजय अभी भी उसे माफ़ नहीं कर सकता। आखिरकार अजय और विजय एकजुट हो जाते हैं, हालांकि उन्हें अभी तक भाग्य वापस नहीं करना है। राजेश प्रीति के साथ बुरा व्यवहार करने लगता है, जो घर भी लौट आती है। अपने परिवार के भाग्य को हिंसक रूप से वापस करने के लिए अजय राजेश को एक और पावर ऑफ अटर्नी पर हस्ताक्षर करने के लिए मजबूर करता है, जो कहता है कि पैसा मालिक के पास वापस आ जाता है। इसके साथ विजय अदालती भुगतानों का निपटान करने में सक्षम है। प्रीति राजेश से कहती हैं कि वो उसके परिवार पर किए गए अत्याचारों के लिए उससे निशा और राजेश एकजुट हो जाते हैं। अजय और परिवार अंततः एक साथ आता है और पहले की तरह खुशी से रहने लगा है, लगा रहता है। निशा और अजय एकजुट होकर शादी के बंधन में बंध जाते हैं और अपना जीवन अच्छी तरीके से व्यतीत करने लगते हैं। अमिताभ बच्चन के रूप में विजय कपूर, राखी के रूप में प्रतिमा कपूर, अजय कपूर के रूप में Akshay Kumar, जूही चावला के रूप में प्रीति कपूर पुरोहित, निशा थापर कपूर के रूप में Karishma Kapoor, राजेश पुरोहित के रूप में मोहनीश बहल, सिमोन सिंह से के रूप में प्रिया कपूर, जगमोहन थापरी के रूप में आलोकनाथ लड्डू के रूप में शक्ति कपूर, Ashish Vidyarthi के रूप में हरि सिंह, पुलिस इंस्पेक्टर स्वर्ण विजय सेंगिल के रूप में भारत सक्सेना, अवतार गिल के रूप में विवेक खन्ना और ब्रजभान ब्रज सिंह के रूप में अनंग देसाई, कुनिका स्वीटी आंटी के रूप में सुनील शेट्टी खुद के रूप में विशेष उपस्थिति रमेश के रूप में ब्रजेश हिरजी स्टाल मालिक हैं। मुल मुल्कत गाने में नगमा खुद के रूप में उपस्थिति हैं। Akshay Kumar का जन्म 9 सितंबर उन्नीस सौ सड़सठ को अमृतसर, पंजाब में हुआ था, जिनका असली नाम राजीव हरिओम भाटिया है। वह एक मशहूर फिल्म अभिनेता होने के साथ साथ वे निर्माता और मार्शल आर्ट्स में भी परंपरागत हैं। प्यार से लोग उन्हें अक्की भी कहते हैं। Akshay Kumar ने 125 के ऊपर फिल्मों में काम किया है। उन्हें कई बार उनकी फिल्मों के लिए फिल्म फेयर अवार्ड से नामांकित किया गया है, जिसमें दो बार उन्होंने एक पुरस्कार जीता है। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में वो लंबे समय से काम कर रहे हैं और अपने अनुशासित स्वभाव और दिनचर्या के लिए भी जाने जाते हैं। खिलाड़ियों के खिलाड़ी नाम से मशहूर Akshay Kumar यानी अपनी फिल्मों में ज़्यादातर स्टंट स्वयं ही करते हैं।
Akshay Kumar का जन्म अमृतसर में हुआ था। उनके पिता हरिओम भाटिया मिलिट्री ऑफिसर थे। उनकी माता का नाम अरुणा भाटिया है। अक्षय की एक बहन है जिनका नाम अलका भाटिया है। और अगर इनके पढ़ाई की बात की जाए तो उनकी स्कूली पढ़ाई डॉन बॉस्को स्कूल में हुई और आगे की पढ़ाई मुंबई के गुरु नानक खालसा कॉलेज से हुई है। भारत में ताइक्वांडो में ब्लैक बेल्ट हासिल करने के बाद अक्षय ने थाईलैंड के बैंकॉक में मार्शल आर्ट की पढ़ाई की है। वहां से वापस लौटने के बाद Akshay Kumar ने अपना फ़ोटो शूट कराया, जिसके बाद उन्हें फिल्म दीदार के लिए साइन किया गया था। Akshay Kumar की शादी राजेश खन्ना और डिम्पल कपाड़िया की बेटी ट्विंकल खन्ना से हुई है। उनके दो बच्चे भी हैं जिनका नाम आरव और लड़की नितारा हैं। अगर इनके करियर की बात की जाए तो Akshay Kumar मुख्य अभिनेता के तौर पर अक्षय के करियर की शुरुआत सौगंध फिल्म से हुई है। इसके पहले भी मार्शल आर्ट से प्रशिक्षक के रोल में उन्हें आज भी मौका मिला, लेकिन उनमें उनकी बिना श्रेय भूमिका की शुरुआती दौर में उनकी फिल्मों को खास प्रतिक्रिया नहीं मिली, लेकिन उनकी खिलाड़ी सीरीज की फिल्मों में उन्हें बॉलीवुड का खिलाड़ी कुमार बना दिया। पॉपुलर शो में मैन वेज वर्ल्ड में बॉलीवुड के स्टंटमैन यानी खिलाड़ी Akshay Kumar बेयर ग्रिल्स के साथ जंगलों का सफ़र और एडवेंचर्स करते नजर आएंगे। 11 सितंबर 2020 को इस शो का प्रसारण डिस्कवरी चैनल में किया जाएगा। आपको बता दें कि इससे पहले प्रधानमंत्री मोदी जी और साउथ के सुपरस्टार रजनीकांत भी बेयर ग्रिल्स के साथ जंगलों का एडवेंचर भरा सफ़र चुनेंगे। 4 सितंबर 2020 को Akshay Kumar ने पीएम मोदी जी के साथ मिलकर आत्मनिर्भर भारत के तहत गेमिंग एफ ए यू जी की घोषणा की है। ये गेमिंग बहुत ही जल्द इंडिया में लॉन्च होने वाला है। Akshay Kumar की अगर गर्लफ्रेंडों की बात की जाए तो पहली गर्लफ्रेंड पूजा बन्ना है। कहा जाता है कि फिल्मों में आने से पहले अक्षय का अफेयर उस दौर की मशहूर मॉडल पूजा बत्रा के साथ था। यह तक कि दोनों की सगाई भी हो चुकी थी, लेकिन फिल्मी दुनिया का चकाचौंध असर इस रिश्ते पर पड़ा और दोनों अलग हो गए। उपसा रेखा से भी रहा अफेयर। अपनी हर उम्र हीरोइन से रोमांस करने के लिए मशहूर Akshay Kumar के अफेयर के चर्चे बॉलीवुड की एवरग्रीन हीरोइनों रेखा के साथ भी सुनाई दिया। माना जाता है कि फ़िल्म खिलाड़ियों का खिलाड़ी की शूटिंग के दौरान दोनों एक दूसरे से काफ़ी करीब आ गए थे। रेखा उम्र में अक्षय से काफ़ी बड़ी थी, जिस वजह से यह अफेयर काफ़ी कंट्रोवर्शियल रहा। हालाँकि रेखा और अक्षय दोनों ने ही इस बारे में मीडिया में हमेशा कुछ कहने से बचते हुए नज़र आए। रवीना के भी दीवाने रह चुके हैं खिलाड़ी Akshay Kumar. Shilpa Shetty से पहले Akshay Kumar का अफेयर बॉलीवुड एक्ट्रेस रवीना टंडन के साथ था। रवीना टंडन अपने दौर की बेहद ग्लैमरस हीरोइनों में फेहरिस्त में शामिल थी। यह भी कहा जाता है कि जिस समय अक्षय रवीना को ट्रेट कर रहे थे, ठीक उसी समय वो Shilpa Shetty को भी डेट कर रहे थे। शायद इसी वजह से रवीना ने अक्षय से अपने रिश्ते को ख़त्म करना ही बेहतर समझा और दोनों की राहें एक दूसरे से जुदा हो गईं। नब्बे के दशक में शिल्पा से था अफेयर। ट्विंकल खन्ना से शादी करने से पहले अक्षय का अफेयर Shilpa Shetty के साथ था। नब्बे के दशक में Akshay Kumar और Shilpa Shetty बॉलीवुड के हॉट कपल्स में से शुमार थे। शिल्पा ने एक इंटरव्यू में खुद यह बात मानी थी कि उन्होंने अक्षय से मंगनी कर ली थी, लेकिन अक्षय के दिल फेंक रवैये की वजह से दोनों के रिश्तों में दरार आ चुकी थी। रेखा के बाद प्रियंका चोपड़ा के साथ कंट्रोवर्शियल इश्क। ऐसा माना जाता है कि अक्की शादी के बाद सुधर गए, लेकिन उनका सबसे कंट्रोवर्शियल अफेयर भी शादी के बाद हुआ। फ़िल्म अंदाज की शूटिंग के दौरान अभिनेत्री प्रियंका चोपड़ा के साथ उनका अफेयर काफ़ी परवान चढ़ा, जिसकी भनक पत्नी ट्विंकल तक भी पहुँच गई, जिसके बाद अक्षय और ट्विंकल के बीच मनमुटाव की खबरें आई, लेकिन अपने परिवार के खातिर अक्षय इस रिश्ते से बाहर निकल गए। पहले प्रेमिका, बाद में पत्नी बनी ट्विंकल खन्ना। 17 जनवरी 2001 को ट्विंकल खन्ना के साथ शादी के बंधन में बंधे Akshay Kumar आज एक खुशहाल शादीशुदा ज़िंदगी जी रहे हैं। लेकिन बहुत कम लोग ये बात जानते हैं कि अक्षय ट्विंकल खन्ना से शादी करने के मूड में नहीं थे, लेकिन ट्विंकल की मां डिम्पल कपाड़िया के दबाव के आगे Akshay Kumar को झुकना पड़ा। आखिरकार दोनों ने शादी कर ली। दोनों के दो बच्चे भी हैं। शादी के बाद अक्षय ने अपनी प्ले बॉय इमेज छोड़ दी और आज दोनों खुशहाल ज़िंदगी बिता रहे हैं। Akshay Kumar की पॉपुलर फ़िल्में खिलाड़ी, बेबी, पैडमैन, टॉयलेट एक प्रेम कथा, केसरी आदि फ़िल्में हैं।
जूही चावला की बात की जाए तो जूही चावला एक भारतीय फ़िल्म एक्ट्रेस, मॉडल, फ़िल्म निर्माता हैं। उन्नीस सौ चौरासी मिस इंडिया सौंदर्य पृष्ठ के विजेता हैं। जूही चावला ने एक एक्टिंग करियर में दो फिल्म फेयर पुरस्कार भी अपने नाम कर चुकी हैं। चावला ने बंगाली, पंजाबी, मलयालम, तमिल, कन्नड़ और तेलुगु भाषा फ़िल्मों के अलावा मुख्य रूप से हिंदी भाषा फ़िल्मों में काम किया है। जूही चावला मध्य अस्सी नब्बे के दशक की प्रसिद्ध एक्ट्रेस रह चुकी हैं और साथ ही अपने कॉमेडिक समय और जीवंत स्क्रीन पर व्यक्तिगत के लिए प्रशंसा प्राप्त की है। अगर इनके जीवन की बात की जाए तो जूही चावला का जन्म तेरह नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को लुधियाना, पंजाब में हुआ था। जूही चावला के पिता पंजाब और ममता गुजराती हैं, माता इनकी गुजराती हैं। उनके पिता भारतीय राजस्व सेवा आईआरएस के अधिकारी थे। उन्होंने पोर्ट कॉन्वेंट स्कूल मुंबई से अपनी स्कूली शिक्षा पूरी की है और एच आर में विशेषता के साथ मुंबई के सिडनहम कॉलेज से स्नातक की डिग्री हासिल की है। पढ़ाई खत्म हो करने के बाद जूही चावला ने वर्ष उन्नीस सौ चौरानबे में मिस इंडिया प्रतियोगिता में हिस्सा लिया और अपने किताब नाम किया था। साथ ही उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में सर्वश्रेष्ठ कॉस्ट्यूम पुरस्कार भी जीता। इनकी शादी जूही चावला की धड़ी बिजनेसमैन जय मेहता से हुई है। उनके दो बच्चे हैं, अर्जुन और जाह्नवी कपूर। जय मेहता और Juhi Chawla Indian Premier League team Kolkata Knight Riders के सह मालिक हैं, जिन्होंने शाहरुख खान के साथ अपनी कंपनी रेड मिर्च एंटरटेनमेंट के साथ भागीदारी की है। इनके भाई बॉबी चावला लाल मिर्च एंटरटेनमेंट के सीईओ थे। अगर इनके करियर की बात की जाए तो जूही चावला ने अपने करियर की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ छियासी में फ़िल्म संतुलन से की थी। हालाँकि ये बिग फ़िल्म बिग बॉक्स पर सफल नहीं हो पाई। इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में जूही चावला ने कन्नड़ सिनेमा की फ़िल्म प्रेमलोक से की। फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सफल रही और जूही चावला को काफ़ी सराहना मिली। इसके बाद जूही चावला को वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में फ़िल्म कयामत से कयामत तक फ़िल्म मिली। इस फ़िल्म में जूही चावला के साथ आमिर खान की जोड़ी बड़े पर्दे पर नज़र आई और फ़िल्म ज़बरदस्त हिट साबित हुई और इसके बाद जूही चावला ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। जूही चावला उन्नीस सौ चौरासी में मिस इंडिया की किताब हासिल कर चुकी हैं और साथ ही वह उन्नीस सौ चौरासी में मिस यूनिवर्स बेस्ट कॉस्ट्यूम का भी अवार्ड जीत चुकी हैं। जानवर मूवी में Karishma Kapoor ने भी अपने अभिनय को बखूबी निभाया है। अगर इनके जन्म की बात की जाए तो इनका जन्म पच्चीस जून उन्नीस सौ चौहत्तर को एक भारतीय अभिनेत्री हैं जो हिंदी फ़िल्मों में काम करती हैं। मुंबई में जन्मी और पली बढ़ी वो Karishma Kapoor की सदस्य हैं।
कपूर परिवार की सदस्य हैं और उन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे में फ़िल्म प्रेम कैदी के साथ अभिनय की शुरुआत की। उन्होंने कई पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है, जिसमें एक राष्ट्रीय फिल्मफेयर पुरस्कार और चार फिल्मफेयर पुरस्कार शामिल हैं। इनका जन्म 25 जून 1974 को हुआ था। उम्र इनकी सैंतालीस वर्ष है। जिगर उन्नीस सौ बानवे में, अनाड़ी उन्नीस सौ तिरानवे में, राजा बाबू उन्नीस सौ चौरानवे में, कूली नंबर वन उन्नीस सौ पंचानवे में, साजन चले ससुराल उन्नीस सौ छियानवे में और जीत उन्नीस सौ छियानवे में कई बॉक्स ऑफिस हिट फिल्मों में अभिनय किया। हालांकि यह रोमांटिक ड्रामा राजा हिंदुस्तानी उन्नीस सौ छियानवे में उनके चित्रण था, जिनसे उन्होंने सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता और संगीतमय रोमांस दिल तो पागल है उन्नीस सौ सत्तानवे में, जिसके लिए उन्होंने फिल्मफेयर पुरस्कार और सर्वश्रेष्ठ सहायक फिल्मफेयर पुरस्कार भी जीता। अभिनेत्री जिसने उन्हें हिंदी सिनेमा की एक प्रमुख अभिनेत्री के रूप में स्थापित किया गया है, जिससे उन्हें प्रशंसा और स्टारडम मिला। कपूर ने डेविड धवन की पांच रोमांटिक कॉमेडी जुड़वा उन्नीस सौ सत्तानवे में, हीरो नंबर वन उन्नीस सौ सत्तानवे में, बीबी नंबर वन उन्नीस सौ निन्यानवे में, हसीना मान जाएगी उन्नीस सौ निन्यानवे में और दुल्हन हम ले जाएंगे 2000 में अभिनय करके अपनी स्थिति को मजबूत किया, जिसमें से सभी व्यावसायिक सफलताएं थीं। साथ ही पारिवारिक नाटक हम साथ साथ हैं उन्नीस सौ निन्यानवे में 2001 के साथ दशक की शुरुआत में कपूर ने फिजा 2000 और जुबैदा 2001 नाटकों में अपनी नामांकन की भूमिकाओं के लिए फिल्मफेयर से सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री की सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता और शक्ति द पावर में अपने प्रदर्शन के लिए प्रशंसा प्राप्त की। 2002 में उन्होंने 2004 में अभिनय से विश्राम लिया और अब तक से छिटपुट रूप से अभिनय किया, जिसमें थ्रिलर डेंजरस डेंजरस इश्क 2012 और विशेष श्रृंखला मेटडहुड शामिल है। कपूर ने 2003-2016 तक व्यवसायिक संजय कपूर से शादी की थी। दंपति के दो बच्चे एक साथ हैं। कपूर ने टेलीविज़न श्रृंखला Karishma the miracle of destiny 2003-2004 में नाम मात्र का किरदार निभाया है और कई रियलिटी शो के लिए एक प्रतिभा न्यायाधीश के रूप में भी चित्रित किया गया है। अगर इनके प्रारंभिक जीवन की बात की जाए तो Karishma Kapoor का जन्म 25 जून 1974 को मुंबई में अभिनेता रणधीर कपूर और बबीता नी शिवदासानी के घर हुआ था। उनकी छोटी बहन करीना भी एक फिल्म अभिनेत्री हैं। उनके दादा अभिनेता और फिल्म निर्माता राज कपूर थे, जबकि उनके नाना अभिनेता हरि शिवदासानी थे। उनके परदादा अभिनेता पृथ्वीराज कपूर थे। अभिनेता ऋषि और राजीव कपूर उनके चाचा हैं, जबकि अभिनेत्री नीतू सिंह और उद्यमी नीतू नंदा उनकी मौसी हैं। उनके पहले चचेरे भाइयों में जैन और निखिल नंदा। अभिनेता शम्मी और शशि उनके चाचा हैं और दिवंगत अभिनेत्री साधना उनकी मां हैं। पहली चचेरी बहन थी। कपूर को उनके घर पर औपचारिक रूप से लोलो कहा जाता था। कपूर के अनुसार लोलो का नाम उनकी मां द्वारा इतालवी अभिनेत्री जीना लोलो ब्रिगिडा के संदर्भ में दिए जाने के बाद लिया गया था। उनके गाने और नाना दोनों क्रमशः पेशावर, लायलपुर और कराची से थे, जो भारत के विभाजन से पहले अपने फिल्मी करियर के लिए बॉम्बे चले आए थे। कपूर अपने पिता की ओर पंजाबी, हिंदू, सिंधी हिंदू और ब्रिटिश मूल की हैं। विशेष रूप से अभिनेत्री श्रीदेवी और माधुरी दीक्षित के काम से प्रेरित कपूर बचपन से ही अभिनय करने से के इच्छुक थीं। बड़े होने के दौरान Karishma Kapoor नियमित रूप से पुरस्कार समारोहों में शामिल होती गईं और अपने माता पिता के साथ फ़िल्म सेट पर जाती गईं। हालाँकि उनकी पारिवारिक पृष्ठभूमि मज़बूत है। उनके पिता ने फ़िल्मों में काम करने वाली महिलाओं को अस्वीकार कर दिया था क्योंकि उनका मानना था कि यह पारंपरिक मातृ कर्तव्यों और परिवार में महिलाओं की ज़िम्मेदारी के विपरीत है। जानवर मूवी सुनील दर्शन द्वारा निर्देशित भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फ़िल्म है। यह फ़िल्म 24 दिसंबर 1999 को रिलीज़ हुई है। इस फ़िल्म में Akshay Kumar, Karishma Kapoor और Shilpa Shetty प्रमुख भूमिकाओं में हैं। फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी और इसने कुमार और Shilpa Shetty के साथ घटते करियर को पुनर्जीवित किया है। फ़िल्म 2004 में बंगाली में मस्तान के रूप में बनाई गई थी और 2001 में बंगाली बांग्लादेश में मुखोमुखी के रूप में बनाई गई थी। इस फ़िल्म को निर्देशित किया था सुनील दर्शन जी ने और इस फ़िल्म को लिखा है रॉबर्ट रॉबिन भट्ट के के सिंह ने और इसे निर्मित किया है सुनील दर्शन ने और इस फ़िल्म को अभिनीत किया है Akshay Kumar, Karishma Kapoor, Shilpa Shetty, मोहनीश बहली। छायांकन किया है समीर रेड्डी ने और इस फ़िल्म को संपादित किया है संजय संकाला और संगीत दिया है आनंद मिलिंदो ने और उत्पादन कंपनी श्री कृष्ण इंटरनेशनल और इसे वितरित किया है शुमारू इंटरटेनमेंट और यह मूवी रिलीज़ हुई थी 24 दिसंबर 1999 को। इसकी कार्यकारी समय एक सौ इकसठ मिनट है। देश, भाषा और इसके बजट की बात की जाए तो 45 मिलियन, अगर बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन की बात की जाए तो 124 मिलियन की कमाई की थी।
ये बात है उस समय की जब उसकी माँ भूख से मर जाती है तो अनाथ हो जाता है बाबू यानी कि Akshay Kumar को सुल्तान एक महत्वाकांक्षी स्थानीय अपराधी ले जाता है। सुल्तान ने अपने भतीजे अब्दुल के नेतृत्व में लड़कों के एक समूह को इकट्ठा किया, जिससे वो उसके लिए काम करने की प्रशिक्षित करता है। बाबू बड़ा होकर बादशाह बनता है, जो सुल्तान के लिए काम करने वाला एक पेशेवर अपराधी है। एक आभूषण की दुकान को लूटने के बाद बादशाह और अब्दुल को पुलिस पीछा करती है, लेकिन भागने में सफल हो जाते हैं। अगले दिन बादशाह सपना यानी कि Karishma Kapoor को देखता है, एक गरीब सड़क कलाकार पैसे के लिए गाना और नाचना। बादशाह उसके फटे और पुराने कपड़ों को बदलने के लिए उसे बड़ी रकम देता है और सपना उसमें दिलचस्पी लेने लगती है। घर लौटने पर बादशाह ने इंस्पेक्टर प्रधान को उसका इंतजार करते हुए पाया और दोनों एक दूसरे को धमकाते हुए शब्दों के युद्ध में उलझे हुए हैं। इंस्पेक्टर ने बादशाह की आपराधिक गतिविधियों को समाप्त करने की कसम खाई है। हथियारों के आदान प्रदान के दौरान बादशाह और अब्दुल को पुलिस पकड़ ले जाती है और उनका पीछा करती है। बादशाह के हाथ में गोली लग जाती है और अराजकता के कारण उनके दोनों वाहन दुर्घटनाग्रस्त हो जाते हैं। इंस्पेक्टर प्रधान अपनी कार में फंस जाता है और बादशाह उसे बाहर निकालने में मदद करता है। बचाए जाने के बावजूद इंस्पेक्टर बादशाह को गिरफ्तार करने की कोशिश करता है, जो भागने में सफल हो जाता है, लेकिन बुरी तरह से घायल हो जाता है। अब्दुल बादशाह को छोड़कर मदद लेने जाता है। सपना बादशाह को ढूंढती है और ठीक होने पर उसकी देखभाल करती है, उसे अपने घर ले जाती है। अब्दुल बादशाह का दौरा करता है और उसे शहर में पुलिस की बढ़ती उपस्थिति के बारे में अपडेट करता है। उसे अस्थायी रूप से सपना के साथ रहने की सलाह देता है। सपना के पास पैसे खत्म हो जाते हैं और उसके लालची चाचा उसे धोखा देते हैं, जो उसे बताता है कि उसने उसके लिए एक ऋण की व्यवस्था की है। इसके बजाय उसे पता चलता है कि उसके चाचा ने उसके साथ आदमी को शराब की बोतल के लिए बेच दिया, जो उसके साथ बलात्कार करने का प्रयास करता है। बादशाह ने उसे बचाने के लिए समय पर आता है और कहता है कि नियत के नियत ने उन्हें साथ लाया है। बादशाह सपना के सामने अपने आपराधिक जीवन को कबूल करता है और कहता है कि वो उससे शादी करने और शांति से रहने के लिए शहर और अपने अजीत को पीछे छोड़ने को तैयार है, लेकिन वो एक और काम करने का इरादा रखता है ताकि भविष्य के लिए उनके पास पर्याप्त पैसा हो जाए। एक गुप्त पुलिस मुखबिर के साथ सौदा करने के बाद।
अब्दुल को गिरफ्तार कर लिया जाता है और बादशाह को एक इमारत की छत पर घेर लिया जाता है, लेकिन वो भाग जाता है। इस बीच सपना के चाचा ने उन्हें और बादशाह के रिश्ते पर सवाल उठाते हुए उसे अपमानित किया। बादशाह सार्वजनिक रूप से सपना के लिए अपनी भावनाओं की घोषणा करता है और घोषणा करता है कि वो अगले दिन शादी करेंगे। मंदिर की ओर जाते समय बादशाह पुलिस मुखबिर से मिलता है, जिसने अब्दुल को गिरफ्तार किया था। गुस्से में आकर उसने उसे मार डाला और पुलिस के आने पर भाग गया। सपना अपनी शादी में खड़ी होने के कारण उसके समुदाय द्वारा उसका मजाक उड़ाया जाता है। उस रात बाद में बादशाह को एक बच्चा मिलता है जो एक ट्रेन दुर्घटना में बच गया है और मदद के लिए सपना के पास जाता है। सपना गलती से मान लेती है कि बादशाह एक शादीशुदा आदमी है और अपने ही बेटे को उसके पास लाया है। सपना के चाचा पुलिस को बुलाते हैं और बादशाह को सपना को सच्चाई बता बताए बिना बच्चे के साथ भाग जाते हैं। इस बीच बच्चे के व्याकुल माता पिता आदित्य और ममता अपने बेटे के लापता होने से निपटने के लिए संघर्ष करते हैं। बादशाह लड़के को एक मस्जिद में छोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन बाद में उसे गोद लेने का फैसला करता है। महीनों बीत जाते हैं और अब्दुल अभी भी पुलिस के साथ सहयोग करने से इनकार करता है। बादशाह को बंद करने से इंस्पेक्टर प्रधान का इनकार फाइल यह वादा करते हुए कि वो स्वीकार नहीं करेगा। बादशाह अपने आपराधिक जीवन को पीछे छोड़ देता है और बाबू लोहार के रूप में एक नया ईमानदार जीवन शुरू करता है। बाबू उस लड़के को पालने के लिए पैसे कमाने के लिए कड़ी मेहनत करता है, जिससे वो राजू नाम देता है और अपना कहता है कि सात साल बाद राजू बड़ा हो गया है और स्कूल जाना शुरू कर देता है। ममता जो स्कूल की ट्रस्टी है, राजू से मिलती है और उसके साथ बन जाती है। यह महसूस नहीं करती कि वो उसका बेटा है। वो उसे उपहारों की बौछार करती है, जिससे बाबू नाराज़ हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि उनके बेटे को भौतिक चीज़ों से दूर किया जा रहा है। अब्दुल जेल से रिहा हो जाता है और सुल्तान के घर जाता है, जिसने यह मान लिया था कि बादशाह को भी कैद कर लिया गया है। अब्दुल ने संघर्ष निष्कर्ष निकाला कि बादशाह ने सौदे से पैसे चुरा लिए और उसे जेल में छोड़ दिया। सुल्तान बदला लेने के लिए कहता है और चाहता है कि बादशाह उसके लिए काम पर लौट आए। अब्दुल सपना को ट्रैक करता है, जो अब एक नाइट क्लब में बार डांसर के रूप में काम करती है और उसे पता चलता है कि उसे पता नहीं है कि बादशाह कहाँ है। जल्द ही अब्दुल को बादशाह की नई पहचान के बारे में पता चलता है और वह उसे पैसे और उसके गायब होने के बारे में बात करता है। बाबू सुल्तान से मिलता है और उससे कहता है कि वो अपना अतीत भूल कर उसे अकेला छोड़ दे, लेकिन सुल्तान ने मना कर दिया। अब्दुल का पीछा करने के बाद इंस्पेक्टर प्रधान बाबू के घर आते हैं और राजू से मिलते हैं और वो युवा लड़के के चरित्र से प्रभावित हो जाते हैं और बादशाह को आगे नहीं बढ़ने का फैसला करते हैं। एक स्कूल संगीत का कार्यक्रम के बाद आदित्य यानी कि राजू को घर ले जाते हैं और उसकी बचपन की तस्वीरें सामने आती हैं, जिसे से वो पता चलता है कि राजू उसका बेटा है। वह बाबू को अपने घर आमंत्रित करता है और अपने बेटे की वापसी के लिए विनती करता है, लेकिन बाबू राजू से अलग होने को सहन नहीं कर सकता और मना कर देता है। अब्दुल अपने अपमान का बदला लेने के लिए सपना को बादशाह को मारने के लिए मनाने की कोशिश करता है, लेकिन वो ऐसा करने में असमर्थ है क्योंकि वो ममता को अपने बेटे को वापस करने के लिए बाबू से विनती करता है। अपने बेटे की वापसी के लिए बेताब आदित्य बाबू को अदालत ले जाता है और राजू और ममता की पूरी हिरासत में होने का अधिकार जीत लेता है। बाबू राजू को बचाने के लिए जाता है, लेकिन उसकी संख्या बहुत अधिक है और वो एक पिंजरे में फंस गया है। सुल्तान अपने दो कुत्तों का उपयोग करके राजू को चोट पहुंचाकर बाबू को प्रताड़ित करने का इरादा रखता है। बाबू खुद को मुक्त करने का प्रबंधन करता है और राजू को कुत्तों से बचाता है। इस प्रक्रिया में अब्दुल और सुल्तान की हत्या कर देता है। बादशाह सपना के साथ फिर से जुड़ जाता है और वह राजू को सामूहिक रूप से पालने के लिए आदित्य और ममता के साथ रहने का फैसला करते हैं। जानवर मूवी में बादशाह बाबू लोहार के रूप में Akshay Kumar सुल्तान का दत्तक पुत्र राजू का दत्तक पिता है। सपना के रूप में है Karishma Kapoor, बादशाह की लव इंटरेस्ट। आदित्य कपाड़िया, राज आदित्य ओबराय उर्फ राजू, ममता और आदित्य के बेटे बादशाह के दत्तक पुत्र के रूप में हैं। ममता ओबराय के रूप में Shilpa Shetty हैं।
मोहनीश बहल आदित्य ओबराय के रूप में हैं। अब्दुल के रूप में आशुतोष राणा हैं। Ashish Vidyarthi इंस्पेक्टर अर्जुन प्रधान के रूप में हैं। जानी लीवर बजरंगी यानी कि बादशाह के दोस्त के रूप में हैं। सुल्तान के रूप में शक्ति कपूर बादशाह के दत्तक पिता हैं। सुल्तान के गुंडे के रूप में जीतू वर्मा, विशेष उपस्थिति के रूप में कादर खान, पुलिस मुखबिर के रूप में रामी रेड्डी और सपना की दोस्त के रूप में डाली बिंद्रा हैं। सपना के मामा के रूप में मलय चक्रवर्ती हैं। इस फिल्म में संगीत दिया है आनंद मिलिंदो ने और लिखा गया है आनंद मिलिंदो ने पहले लुटेरे और अजय में निर्माता सुनील दर्शन के साथ काम किया था। इस फिल्म के बाद दर्शन ने उनके साथ कभी काम नहीं किया, लेकिन आगे चलकर नदीम श्रवण, संजीव दर्शन और हिमेश रेशमिया को अपने भविष्य के प्रोजेक्ट के लिए साइन किया। संगीत 1999 के सबसे अधिक बिकने वाले एल्बमों में से एक हुआ और इस फिल्म में कुल नौ गाने हैं जो इस प्रकार हैं। गाना नंबर एक, मेरे सपनों के राजकुमार, इसे गाया है अलका याग्निक ने। नंबर दो, मेरा यार दिलदार, सुखविंदर सिंह, सोनू निगम, जसपिंदर नरूला, अलका याग्निक जी ने संगीत दिया है। नंबर तीन, तुझको ना देखो, उदित नारायण, सुनिधि चौहान जी ने संगीत दिया है। नंबर चार, अंगूरी अंगूरी, सपना अवस्थी जी ने आवाज़ दी है। नंबर पाँच, कसम से, उदित नारायण, अलका याग्निक जी ने गाया है। नंबर पाँच छः, पास बुलाती है, अलका याग्निक, सुनिधि चौहान जी ने संगीत दिया है। नंबर सात, जाने वालों जाने वालों, रामशंकर, सोनू निगम, अलका याग्निक जी ने संगीत दिया है। नंबर आठ, मौसम की तरह, मनहर उधास, अलका याग्निक जी ने अपने आवाज़ दी है। नंबर नौ, रिश्ता दिलों का, सुनिधि चौहान जी ने खूब अपने आवाज़ के द्वारा अपने स्वर को बुलंद किया है। अगर इस फिल्म के रिलीज और रिसेप्शन की बात की जाए तो रेडिफ की सुकन्या वर्मा ने इसे ना समझी का मामला कहा है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर व्यावसायिक रूप से सफल रही। जानवर को 2000 में सभी क्षेत्रों में टिप टॉप वीडियो द्वारा एन टी एस सी प्रारूप एकल डिस्क में डी वी टी पर रिलीज किया गया था। एक हाई डेफिनेशन डी वी डी संस्करण जिसमें ऑडियो और वीडियो को डिजिटल के रूप में बहाल किया गया था, बाद में शोरूम इंटरटेनमेंट द्वारा जारी किया गया था। जानवर की बॉक्स ऑफिस की सफलता के बाद, जैसे कि उन्होंने अपने पिछले कामों के साथ, दर्शन ने फिल्म के टेलीविज़न अधिकारों को बेचने से इनकार कर दिया। उनकी फिल्मों के बिना बिके उपग्रह अधिकारों का सामूहिक मूल्य वन मिलियन होने का अनुमान लगाया गया था। दर्शन ने अंततः 2017 में जी को अपनी फ़िल्मों के अधिकार बेच दिए और जानवर का प्रीमियम जी सिनेमा पर हुआ 2 दिसंबर 2017 को इसकी नाट्य विमोचन के 18 साल बाद। सुनील दर्शन एक भारतीय निर्माता, फ़िल्म निर्देशक, निर्माता और लेखक हैं जो बॉलीवुड उद्योग में काम करते हैं। अगर इनके जीवन की बात की जाए तो दर्शन ने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ सत्तासी में एक फ़िल्म निर्माता के रूप में की थी। इन्होंने फ़िल्म इंतकाम का निर्माण किया, जिसमें सन्नी देओल और अनिल कपूर ने अभिनय किया। उन्नीस सौ तिरानबे में फ़िल्म लुटेरे का निर्माण किया, जिसका निर्देशन उनके भाई धर्मेंद्र दर्शन ने किया, जिन्होंने फ़िल्म के साथ निर्देशन की शुरुआत की। फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस पर अच्छा प्रदर्शन किया और इसके बाद भाइयों ने कई बार सहयोग किया। सुनील ने खुद उन्नीस सौ छियानवे में एक्शन फ़िल्म अजय से निर्देशन की शुरुआत की। दर्शन ने फ़िल्म का निर्माण भी किया और फ़िल्म के लिए संवाद भी लिखा। फ़िल्म में सनी देओल और Karishma Kapoor ने अभिनय किया और जनवरी उन्नीस सौ सत्तानबे में महाराष्ट्र में एक थिएटर हड़ताल के बावजूद बॉक्स ऑफ़िस पर अच्छा प्रदर्शन किया। उन्नीस सौ निन्यानवे में दर्शन ने एक्शन ड्रामा जानवर का निर्देशन किया और निर्माण किया। फ़िल्म ने Akshay Kumar के साथ उनके पहले सहयोग को चिन्हित किया और फ़िल्म हिट हो गई। फ़िल्म में Karishma Kapoor और Shilpa Shetty ने भी अभिनय किया था। दर्शन की अगली फ़िल्म एक रिश्ता 2001 थी, जिसके उनके द्वारा निर्देशित और निर्मित किया गया था। फ़िल्म में अमिताभ बच्चन, Akshay Kumar, Karishma Kapoor और जूही चावला ने अभिनय किया था। यह साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्मों में से एक थी। इसे खूब सराहा गया और समीक्षकों ने इसकी सराहना की। उसके बाद इन्होंने अंदाज 2003 का निर्माण किया, जो एक बड़ी हिट थी। बरसात और दोस्ती फ्रेंड्स पावर वर 2005 जो विदेशों में साल की सबसे बड़ी हिट फ़िल्मों में से एक थी। उनकी सबसे हालिया फ़िल्म शका लाका बूम बूम ने बॉक्स ऑफ़िस पर खराब प्रदर्शन किया। सात साल के अंतराल के बाद दर्शन ने अपने बेटे शिव दर्शन को अपनी फ़िल्म कर ले प्यार कर ले 2014 में लॉन्च किया। फ़िल्म को भारतीय बॉक्स ऑफ़िस पर एक आपदा घोषित किया गया था। 9 दिसंबर 2017 को कुमार का पचासवां जन्मदिन मनाने के लिए जी सिनेमा ने शनिवार की रात अक्षय के साथ वर्ल्ड प्रीमियम की मेज़बानी की। इसने Akshay Kumar की चार फ़िल्मों का प्रदर्शन किया, जानवर, अंदाज, एक रिश्ता और दोस्ती, फ्रेंड्स फॉर एवर सभी का निर्माण और निर्देशन दर्शन ने किया था। अगर इनके फिल्मी बायोग्राफी की बात की जाए तो इन्होंने अपने करियर में अच्छा प्रदर्शन किया है।
एक रिश्ता the brand of love a relationship the brand of love 2001 की भारतीय हिंदी भाषा की ड्रामा फ़िल्म है, जिसका निर्देशन सुनील दर्शन ने 18 मई 2001 को किया था। फ़िल्म में अमिताभ बच्चन, Akshay Kumar, राखी गुलजार, जूही चावला, Karishma Kapoor, मोहनीश बहल यह फ़िल्म थी, जिसमें बच्चन और कुमार ने साथ काम किया था। फ़िल्म की एक फैमिली ड्रामा है, जहां एक बड़े परिवार पर संकट आता है, जब पिता यानी कि अमिताभ बच्चन और बेटे Akshay Kumar के बीच विवाद हो जाता है। फ़िल्म ने वन मिलियन से अधिक की कमाई की, यूएस तेरह मिलियन विश्वव्यापी बॉक्स ऑफ़िस पर कलेक्शन किया। रिश्ता मूवी यह सफल व्यवसायी विजय कपूर और पत्नी और चार बच्चों के साथ खुशी से रहते हैं। उनका इकलौता बेटा अजय, जो विदेश में पढ़ता है और विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि प्राप्त कर चुका है, अब घर वापस आ गया है। राजेश पुरोहित परिवार में प्रवेश करता है और विजय और उसकी सबसे बड़ी बेटी प्रीति को कुटिलता से प्रवाहित करता है, जबकि उसका मुख्य लक्ष्य अपने परिवार को गरीब बनाना और विजय के भाग्य पर कब्जा करना है। जल्द ही विजय उनकी शादी को मंजूरी दे देता है। इस बीच अजय को निशा थापर से प्यार हो जाता है। विजय उससे पहले पारिवारिक व्यवसाय में अनुभव हासिल करने के लिए मानता है कि हालाँकि वैचारिक मतभेदों के परिणामस्वरूप उनके बीच विवाद होता है। फलस्वरूप अजय अपना व्यवसाय शुरू करने के अपने निर्माण पर अडिग हैं। बाद में वो इसके लिए कर्ज देते हैं और गुस्से में विजय ने उससे बाहर निकल दिया निकाल दिया। अजय शादी करता है और निशा के साथ अपने नए घर में चला जाता है। विजय राजेश को सख्त बनाने के लिए पावर ऑफ़ अटर्नी पर हस्तक्षेप करवाता है और उसे अदालत को एक बड़ी राशि का भुगतान करने के लिए मजबूर किया जाता है, जिसके लिए वो असमर्थ है। इस प्रकार वो दिवालिया हो जाता है और उसका सारा भाग्य राजेश के पास चला जाता है। जैसे ही अजय को पता चलता है कि क्या हुआ, अजय को पता चलता है कि राजेश ने उसके और विजय के बीच बहस को उकसाया था। फिर वो विजय के करीब आने की कोशिश करता है, जिससे निराशा के साथ उसकी शादी संकट पैदा हो जाती है, जो अपने परिवार के साथ अजय के पुनर्मिलन से खुश नहीं है, क्योंकि निशा नाम की लड़की से शादी करने से उनके बीच लगातार बहस के कारण वे अलग हो जाते हैं। उसे पता चलता है कि वो गर्भवती है और अजय घर लौट आता है। अब उसका मिशन अपने परिवार के भाग्य और विजय के विश्वास को वापस करना है, क्योंकि विजय अभी भी उसे माफ़ नहीं कर सकता। आखिरकार अजय और विजय एकजुट हो जाते हैं, हालाँकि उन्हें अभी तक भाग्य वापस नहीं करना है। राजेश प्रीति के साथ बुरा व्यवहार करने लगता है, जो घर भी लौट आती है। अपने परिवार के भाग्य को हिंसक रूप से वापस करने के लिए अजय राजेश को एक और पावर ऑफ अटर्नी पर हस्ताक्षर करने के लिए मजबूर करता है, जो कहता है कि पैसा मालिक के पास वापस आ जाता है। इसके साथ विजय अदालती भुगतानों का निपटान करने में सक्षम है। प्रीति राजेश से कहती हैं कि वो उसके परिवार पर किए गए अत्याचारों के लिए उससे निशा और राजेश एकजुट हो जाते हैं। अजय और परिवार अंततः एक साथ आता है और पहले की तरह खुशी से रहने लगा है, लगा रहता है। निशा और अजय एकजुट होकर शादी के बंधन में बंध जाते हैं और अपना जीवन अच्छी तरीके से व्यतीत करने लगते हैं। अमिताभ बच्चन के रूप में विजय कपूर, राखी के रूप में प्रतिमा कपूर, अजय कपूर के रूप में Akshay Kumar, जूही चावला के रूप में प्रीति कपूर पुरोहित, निशा थापर कपूर के रूप में Karishma Kapoor, राजेश पुरोहित के रूप में मोहनीश बहल, सिमोन सिंह से के रूप में प्रिया कपूर, जगमोहन थापरी के रूप में आलोकनाथ लड्डू के रूप में शक्ति कपूर, Ashish Vidyarthi के रूप में हरि सिंह, पुलिस इंस्पेक्टर स्वर्ण विजय सेंगिल के रूप में भारत सक्सेना, अवतार गिल के रूप में विवेक खन्ना और ब्रजभान ब्रज सिंह के रूप में अनंग देसाई, कुनिका स्वीटी आंटी के रूप में सुनील शेट्टी खुद के रूप में विशेष उपस्थिति रमेश के रूप में ब्रजेश हिरजी स्टाल मालिक हैं। मुल मुल्कत गाने में नगमा खुद के रूप में उपस्थिति हैं। Akshay Kumar का जन्म 9 सितंबर उन्नीस सौ सड़सठ को अमृतसर, पंजाब में हुआ था, जिनका असली नाम राजीव हरिओम भाटिया है। वह एक मशहूर फिल्म अभिनेता होने के साथ साथ वे निर्माता और मार्शल आर्ट्स में भी परंपरागत हैं। प्यार से लोग उन्हें अक्की भी कहते हैं। Akshay Kumar ने 125 के ऊपर फिल्मों में काम किया है। उन्हें कई बार उनकी फिल्मों के लिए फिल्म फेयर अवार्ड से नामांकित किया गया है, जिसमें दो बार उन्होंने एक पुरस्कार जीता है। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में वो लंबे समय से काम कर रहे हैं और अपने अनुशासित स्वभाव और दिनचर्या के लिए भी जाने जाते हैं। खिलाड़ियों के खिलाड़ी नाम से मशहूर Akshay Kumar यानी अपनी फिल्मों में ज़्यादातर स्टंट स्वयं ही करते हैं। Akshay Kumar का जन्म अमृतसर में हुआ था। उनके पिता हरिओम भाटिया मिलिट्री ऑफिसर थे। उनकी माता का नाम अरुणा भाटिया है। अक्षय की एक बहन है जिनका नाम अलका भाटिया है।
और अगर इनके पढ़ाई की बात की जाए तो उनकी स्कूली पढ़ाई डॉन बॉस्को स्कूल में हुई और आगे की पढ़ाई मुंबई के गुरु नानक खालसा कॉलेज से हुई है। भारत में ताइक्वांडो में ब्लैक बेल्ट हासिल करने के बाद अक्षय ने थाईलैंड के बैंकॉक में मार्शल आर्ट की पढ़ाई की है। वहां से वापस लौटने के बाद Akshay Kumar ने अपना फ़ोटो शूट कराया, जिसके बाद उन्हें फिल्म दीदार के लिए साइन किया गया था। Akshay Kumar की शादी राजेश खन्ना और डिम्पल कपाड़िया की बेटी ट्विंकल खन्ना से हुई है। उनके दो बच्चे भी हैं, जिनका नाम आरव और लड़की नितारा हैं। अगर इनके करियर की बात की जाए तो Akshay Kumar मुख्य अभिनेता के तौर पर अक्षय के करियर की शुरुआत सौगंध फिल्म से हुई है। इसके पहले भी मार्शल आर्ट से प्रशिक्षक के रोल में उन्हें आज भी मौका मिला, लेकिन उनमें उनकी बिना श्रेय भूमिका की शुरुआती दौर में उनकी फिल्मों को खास प्रतिक्रिया नहीं मिली, लेकिन उनकी खिलाड़ी सीरीज की फिल्मों में उन्हें बॉलीवुड का खिलाड़ी कुमार बना दिया। पॉपुलर शो में मैन वेज वर्ल्ड में बॉलीवुड के स्टंटमैन यानी खिलाड़ी Akshay Kumar बेयर ग्रिल्स के साथ जंगलों का सफ़र और एडवेंचर्स करते नजर आएंगे। 11 सितंबर 2020 को इस शो का प्रसारण डिस्कवरी चैनल में किया जाएगा। आपको बता दें कि इससे पहले प्रधानमंत्री मोदी जी और साउथ के सुपरस्टार रजनीकांत भी बेयर ग्रिल्स के साथ जंगलों का एडवेंचर भरा सफ़र चुनेंगे। 4 सितंबर 2020 को Akshay Kumar ने पीएम मोदी जी के साथ मिलकर आत्मनिर्भर भारत के तहत गेमिंग एफ ए यू जी की घोषणा की है। ये गेमिंग बहुत ही जल्द इंडिया में लॉन्च होने वाला है। Akshay Kumar की अगर गर्लफ्रेंडों की बात की जाए तो पहली गर्लफ्रेंड पूजा बन्ना है। कहा जाता है कि फिल्मों में आने से पहले अक्षय का अफेयर उस दौर की मशहूर मॉडल पूजा बत्रा के साथ था। यह तक कि दोनों की सगाई भी हो चुकी थी, लेकिन फिल्मी दुनिया का चकाचौंध असर इस रिश्ते पर पड़ा और दोनों अलग हो गए। उपसा रेखा से भी रहा अफेयर। अपनी हर उम्र हीरोइन से रोमांस करने के लिए मशहूर Akshay Kumar के अफेयर के चर्चे बॉलीवुड की एवरग्रीन हीरोइनों रेखा के साथ भी सुनाई दिया। माना जाता है कि फिल्म खिलाड़ियों का खिलाड़ी की शूटिंग के दौरान दोनों एक दूसरे से काफ़ी करीब आ गए थे। रेखा उम्र में अक्षय से काफ़ी बड़ी थी, जिस वजह से यह अफेयर काफ़ी कंट्रोवर्शियल रहा। हालांकि रेखा और अक्षय दोनों ने ही इस बारे में मीडिया में हमेशा कुछ कहने से बचते हुए नजर आए। रवीना के भी दीवाने रह चुके हैं खिलाड़ी Akshay Kumar. Shilpa Shetty से पहले Akshay Kumar का अफेयर बॉलीवुड एक्ट्रेस रवीना टंडन के साथ था। रवीना टंडन अपने दौर की बेहद ग्लैमरस हीरोइनों में फेहरिस्त में शामिल थी। यह भी कहा जाता है कि जिस समय अक्षय रवीना को ट्रेट कर रहे थे, ठीक उसी समय वो Shilpa Shetty को भी डेट कर रहे थे। शायद इसी वजह से रवीना ने अक्षय से अपने रिश्ते को ख़त्म करना ही बेहतर समझा और दोनों की राहें एक दूसरे से जुदा हो गईं। नब्बे के दशक में शिल्पा से था अफेयर। ट्विंकल खन्ना से शादी करने से पहले अक्षय का अफेयर Shilpa Shetty के साथ था। नब्बे के दशक में Akshay Kumar और Shilpa Shetty बॉलीवुड के हॉट कपल्स में से शुमार थे। शिल्पा ने एक इंटरव्यू में खुद यह बात मानी थी कि उन्होंने अक्षय से मंगनी कर ली थी, लेकिन अक्षय के दिल फेंक रवैये की वजह से दोनों के रिश्तों में दरार आ चुकी थी। रेखा के बाद प्रियंका चोपड़ा के साथ कंट्रोवर्शियल इश्क। ऐसा माना जाता है कि अक्की शादी के बाद सुधर गए, लेकिन उनका सबसे कंट्रोवर्शियल अफेयर भी शादी के बाद हुआ। फिल्म अंदाज की शूटिंग के दौरान अभिनेत्री प्रियंका चोपड़ा के साथ उनका अफेयर काफ़ी परवान चढ़ा, जिसकी भनक पत्नी ट्विंकल तक भी पहुंच गई, जिसके बाद अक्षय और ट्विंकल के बीच मनमुटाव की खबरें आई, लेकिन अपने परिवार के खातिर अक्षय इस रिश्ते से बाहर निकल गए। पहले प्रेमिका बाद में पत्नी बनी ट्विंकल खन्ना। 17 जनवरी 2001 को ट्विंकल खन्ना के साथ शादी के बंधन में बंधे Akshay Kumar आज एक खुशहाल शादीशुदा जिंदगी जी रहे हैं। लेकिन बहुत कम लोग ये बात जानते हैं कि अक्षय ट्विंकल खन्ना से शादी करने के मूड में नहीं थे, लेकिन ट्विंकल की मां डिम्पल कपाड़िया के दबाव के आगे Akshay Kumar को झुकना पड़ा। आखिरकार दोनों ने शादी कर ली। दोनों के दो बच्चे भी हैं। शादी के बाद अक्षय ने अपनी प्ले बॉय इमेज छोड़ दी और आज दोनों खुशहाल जिंदगी बिता रहे हैं। Akshay Kumar की पॉपुलर फिल्में खिलाड़ी, बेबी, पैडमैन, टॉयलेट एक प्रेम कथा, केसरी आदि फिल्में हैं। जूही चावला की बात की जाए तो जूही चावला एक भारतीय फिल्म एक्ट्रेस, मॉडल, फिल्म निर्माता हैं। उन्नीस सौ चौरासी मिस इंडिया सौंदर्य पृष्ठ के विजेता हैं। जूही चावला ने एक एक्टिंग करियर में दो फिल्म फेयर पुरस्कार भी अपने नाम कर चुकी हैं। चावला ने बंगाली, पंजाबी, मलयालम, तमिल, कन्नड़ और तेलुगु भाषा फिल्मों के अलावा मुख्य रूप से हिंदी भाषा फिल्मों में काम किया है। जूही चावला मध्य अस्सी नब्बे के दशक की प्रसिद्ध एक्ट्रेस रह चुकी हैं और साथ ही अपने कॉमेडिक समय और जीवंत स्क्रीन पर व्यक्तिगत के लिए प्रशंसा प्राप्त की है। अगर इनके जीवन की बात की जाए तो जूही चावला का जन्म 13 नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को लुधियाना, पंजाब में हुआ था। जूही चावला के पिता पंजाब और ममता गुजराती हैं, माता इनकी गुजराती हैं।
उनके पिता भारतीय राजस्व सेवा आईआरएस के अधिकारी थे। उन्होंने पोर्ट कॉन्वेंट स्कूल मुंबई से अपनी स्कूली शिक्षा पूरी की है और एचआर में विशेषता के साथ मुंबई के सिडनहम कॉलेज से स्नातक की डिग्री हासिल की है। पढ़ाई खत्म हो करने के बाद जूही चावला ने वर्ष उन्नीस सौ चौरानबे में मिस इंडिया प्रतियोगिता में हिस्सा लिया और अपने किताब नाम किया था। साथ ही उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में सर्वश्रेष्ठ कॉस्ट्यूम पुरस्कार भी जीता। इनकी शादी जूही चावला की धड़ी बिजनेसमैन जय मेहता से हुई है। उनके दो बच्चे हैं, अर्जुन और जाह्नवी कपूर। जय मेहता और Juhi Chawla Indian Premier League team Kolkata Knight Riders के सह मालिक हैं, जिन्होंने शाहरुख खान के साथ अपनी कंपनी रेड मिर्च एंटरटेनमेंट के साथ भागीदारी की है। इनके भाई बॉबी चावला लाल मिर्च एंटरटेनमेंट के सीईओ थे। अगर इनके करियर की बात की जाए तो जूही चावला ने अपने करियर की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ छियासी में फिल्म संतुलन से की थी। हालांकि ये बिग फिल्म बिग बॉक्स पर सफल नहीं हो पाई। इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में जूही चावला ने कन्नड़ सिनेमा की फिल्म प्रेमलोक से की। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही और जूही चावला को काफ़ी सराहना मिली। इसके बाद जूही चावला को वर्ष 1988 में फिल्म कयामत से कयामत तक फिल्म मिली। इस फिल्म में जूही चावला के साथ आमिर खान की जोड़ी बड़े पर्दे पर नजर आई और फिल्म ज़बरदस्त हिट साबित हुई और इसके बाद जूही चावला ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। जूही चावला उन्नीस सौ चौरासी में मिस इंडिया की किताब हासिल कर चुकी हैं और साथ ही वह उन्नीस सौ चौरासी में मिस यूनिवर्स बेस्ट कॉस्ट्यूम का भी अवार्ड जीत चुकी हैं। जानवर मूवी में Karishma Kapoor ने भी अपने अभिनय को बखूबी निभाया है। अगर इनके जन्म की बात की जाए तो इनका जन्म 25 जून 1974 को एक भारतीय अभिनेत्री हैं जो हिंदी फिल्मों में काम करती हैं। मुंबई में जन्मी और पली बढ़ी वो Karishma Kapoor की सदस्य हैं, कपूर परिवार की सदस्य हैं और उन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे में फिल्म प्रेम कैदी के साथ अभिनय की शुरुआत की। उन्होंने कई पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है, जिसमें एक राष्ट्रीय फिल्मफेयर पुरस्कार और चार फिल्मफेयर पुरस्कार शामिल हैं। इनका जन्म 25 जून 1974 को हुआ था। उम्र इनकी सैंतालीस वर्ष है। कपूर ने जिगर उन्नीस सौ बानबे में, अनाड़ी उन्नीस सौ तिरानबे में, राजा बाबू उन्नीस सौ चौरानबे में, कूली नंबर वन उन्नीस सौ पंचानवे में, साजन चले ससुराल उन्नीस सौ छियानबे में और जीत उन्नीस सौ छियानवे में कई बॉक्स ऑफिस हिट फिल्मों में अभिनय किया। हालांकि यह रोमांटिक ड्रामा राजा हिंदुस्तानी उन्नीस सौ छियानवे में उनके चित्रण था, जिनसे उन्होंने सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता और संगीतमय रोमांस दिल तो पागल है उन्नीस सौ सत्तानवे में, जिसके लिए उन्होंने फिल्मफेयर पुरस्कार और सर्वश्रेष्ठ सहायक फिल्मफेयर पुरस्कार भी जीता। अभिनेत्री जिसने उन्हें हिंदी सिनेमा की एक प्रमुख अभिनेत्री के रूप में स्थापित किया गया है, जिससे उन्हें प्रशंसा और स्टारडम मिला। कपूर ने डेविड धवन की पांच रोमांटिक कॉमेडी जुड़वा उन्नीस सौ सत्तानवे में, हीरो नंबर वन उन्नीस सौ सत्तानवे में, बीबी नंबर वन उन्नीस सौ निन्यानवे में, हसीना मान जाएगी उन्नीस सौ निन्यानवे में और दुल्हन हम ले जाएंगे दो हज़ार में अभिनय करके अपनी स्थिति को मजबूत किया, जिसमें से सभी व्यावसायिक सफलताएं थीं। साथ ही पारिवारिक नाटक हम साथ साथ हैं उन्नीस सौ निन्यानवे में दो हज़ार एक के साथ दशक की शुरुआत में कपूर ने फिजा दो हज़ार और जुबैदा दो हज़ार एक नाटकों में अपनी नामांकन की भूमिकाओं के लिए फिल्मफेयर से सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री की सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता और शक्ति द पावर में अपने प्रदर्शन के लिए प्रशंसा प्राप्त की। दो हज़ार दो में उन्होंने दो हज़ार चार में अभिनय से विश्राम लिया और अब तक से छिटपुट रूप से अभिनय किया, जिसमें थ्रिलर डेंजरस डेंजरस इश्क दो हज़ार बारह और विशेष श्रृंखला मेटडहुड शामिल है। कपूर ने 2003-2016 तक व्यवसायिक संजय कपूर से शादी की थी। दंपति के दो बच्चे एक साथ हैं। कपूर ने टेलीविज़न श्रृंखला Karishma the miracle of destiny 2003-2004 में नाम मात्र का किरदार निभाया है और कई रियलिटी शो के लिए एक प्रतिभा न्यायाधीश के रूप में भी चित्रित किया गया है। अगर इनके प्रारंभिक जीवन की बात की जाए तो Karishma Kapoor का जन्म 25 जून उन्नीस सौ चौहत्तर को मुंबई में अभिनेता रणधीर कपूर और बबीता नी शिवदासानी के घर हुआ था। उनकी छोटी बहन करीना भी एक फिल्म अभिनेत्री हैं। उनके दादा अभिनेता और फिल्म निर्माता राज कपूर थे, जबकि उनके नाना अभिनेता हरि शिवदासानी थे। उनके परदादा अभिनेता पृथ्वीराज कपूर थे। अभिनेता ऋषि और राजीव कपूर उनके चाचा हैं, जबकि अभिनेत्री नीतू सिंह और उद्यमी नीतू नंदा उनकी मौसी हैं। उनके पहले चचेरे भाइयों में जैन और निखिल नंदा, अभिनेता सम्मी और शशि उनके चाचा हैं और दिवंगत अभिनेत्री साधना उनकी मां हैं। पहली चचेरी बहन थी। कपूर को उनके घर पर औपचारिक रूप से लोलो कहा जाता था। कपूर के अनुसार लोलो का नाम उनकी मां द्वारा इतालवी अभिनेत्री जीना लोलो बिग्डा के संदर्भ में दिए जाने के बाद लिया गया था। उनके गाने और नाना दोनों क्रमशः पेशावर, लायलपुर और कराची से थे, जो भारत के विभाजन से पहले अपने फिल्मी करियर के लिए बॉम्बे चले आए थे। कपूर अपने पिता की और पंजाबी, हिंदू, सिंधी, हिंदू और ब्रिटिश मूल की हैं। विशेष रूप से अभिनेत्री श्रीदेवी और माधुरी दीक्षित के काम से प्रेरित कपूर बचपन से ही अभिनय करने से के इच्छुक थीं। बड़े होने के दौरान Karishma Kapoor नियमित रूप से पुरस्कार समारोहों में शामिल होती गईं और अपने माता पिता के साथ फ़िल्म सेट पर जाती गईं। हालाँकि उनकी पारिवारिक पृष्ठभूमि मज़बूत है। उनके पिता ने फ़िल्मों में काम करने वाली महिलाओं को अस्वीकार कर दिया था क्योंकि उनका मानना था कि यह पारंपरिक मातृ कर्तव्यों और परिवार में महिलाओं की ज़िम्मेदारी के विपरीत है। जानवर मूवी सुनील दर्शन द्वारा निर्देशित भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फ़िल्म है। यह फ़िल्म 24 दिसंबर 1999 को रिलीज़ हुई है। इस फ़िल्म में Akshay Kumar, Karishma Kapoor और Shilpa Shetty प्रमुख भूमिकाओं में हैं। फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी और इसने कुमार और Shilpa Shetty के साथ घटते करियर को पुनर्जीवित किया है। फ़िल्म 2004 में बंगाली में मस्तान के रूप में बनाई गई थी और 2001 में बंगाली बांग्लादेश में मुखोमुखी के रूप में बनाई गई थी। इस फ़िल्म को निर्देशित किया था सुनील दर्शन जी ने और इस फ़िल्म को लिखा है रॉबर्ट रॉबिन भट्ट के के सिंह ने और इसे निर्मित किया है सुनील दर्शन ने और इस फ़िल्म को अभिनीत किया है Akshay Kumar, Karishma Kapoor, Shilpa Shetty, मोहनीश बहली। छायांकन किया है समीर रेड्डी ने और इस फ़िल्म को संपादित किया है संजय संकाला और संगीत दिया है आनंद मिलिंदो ने और उत्पादन कंपनी श्री कृष्ण इंटरनेशनल और इसे वितरित किया है शुमारू इंटरटेनमेंट और यह मूवी रिलीज़ हुई थी 24 दिसंबर 1999 को। इसकी कार्यकारी समय एक सौ इकसठ मिनट है। देश, भाषा और इसके बजट की बात की जाए तो 45 मिलियन, अगर बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन की बात की जाए तो 124 मिलियन की कमाई की थी। ये बात तो है उस समय की जब उसकी माँ भूख से मर जाती है तो अनाथ हो जाता है बाबू यानी कि Akshay Kumar को सुल्तान एक महत्वाकांक्षी स्थानीय अपराधी ले जाता है। सुल्तान ने अपने भतीजे अब्दुल के नेतृत्व में लड़कों के एक समूह को इकट्ठा किया, जिससे वो उसके लिए काम करने की प्रशिक्षित करता है। बाबू बड़ा होकर बादशाह बनता है, जो सुल्तान के लिए काम करने वाला एक पेशेवर अपराधी है। एक आभूषण की दुकान को लूटने के बाद बादशाह और अब्दुल को पुलिस पीछा करती है, लेकिन भागने में सफल हो जाते हैं। अगले दिन बादशाह सपना यानी कि Karishma Kapoor को देखता है, एक गरीब सड़क कलाकार पैसे के लिए गाना और नाचना। बादशाह उसके फटे और पुराने कपड़ों को बदलने के लिए उसे बड़ी रकम देता है और सपना उसमें दिलचस्पी लेने लगती है। घर लौटने पर बादशाह ने इंस्पेक्टर प्रधान को उसका इंतजार करते हुए पाया और दोनों एक दूसरे को धमकाते हुए शब्दों के युद्ध में उलझे हुए हैं। इंस्पेक्टर ने बादशाह की आपराधिक गतिविधियों को समाप्त करने की कसम खाई है। हथियारों के आदान प्रदान के दौरान बादशाह और अब्दुल को पुलिस पकड़ ले जाती है और उनका पीछा करती है। बादशाह के हाथ में गोली लग जाती है और अराजकता के कारण उनके दोनों वाहन दुर्घटनाग्रस्त हो जाते हैं। इंस्पेक्टर प्रधान अपनी कार में फंस जाता है और बादशाह उसे बाहर निकालने में मदद करता है। बचाए जाने के बावजूद इंस्पेक्टर बादशाह को गिरफ्तार करने की कोशिश करता है, जो भागने में सफल हो जाता है, लेकिन बुरी तरह से घायल हो जाता है। अब्दुल बादशाह को छोड़कर मदद लेने जाता है। सपना बादशाह को ढूंढती है और ठीक होने पर उसकी देखभाल करती है, उसे अपने घर ले जाती है। अब्दुल बादशाह का दौरा करता है और उसे शहर में पुलिस की बढ़ती उपस्थिति के बारे में अपडेट करता है। उसे अस्थायी रूप से सपना के साथ रहने की सलाह देता है। सपना के पास पैसे खत्म हो जाते हैं और उसके लालची चाचा उसे धोखा देते हैं, जो उसे बताता है कि उसने उसके लिए एक ऋण की व्यवस्था की है। इसके बजाय उसे पता चलता है कि उसके चाचा ने उसके साथ आदमी को शराब की बोतल के लिए बेच दिया, जो उसके साथ बलात्कार करने का प्रयास करता है। बादशाह ने उसे बचाने के लिए समय पर आता है और कहता है कि नियत के नियत ने उन्हें साथ लाया है। बादशाह सपना के सामने अपने आपराधिक जीवन को कबूल करता है और कहता है कि वो उससे शादी करने और शांति से रहने के लिए शहर और अपने अजीत को पीछे छोड़ने को तैयार है, लेकिन वो एक और काम करने का इरादा रखता है ताकि भविष्य के लिए उनके पास पर्याप्त पैसा हो जाए। एक गुप्त पुलिस मुखबिर के साथ सौदा करने के बाद अब्दुल को गिरफ्तार कर लिया जाता है और बादशाह को एक इमारत की छत पर घेर लिया जाता है, लेकिन वो भाग जाता है। इस बीच सपना के चाचा ने उन्हें और बादशाह के रिश्ते पर सवाल उठाते हुए उसे अपमानित किया। बादशाह सार्वजनिक रूप से सपना के लिए अपनी भावनाओं की घोषणा करता है और घोषणा करता है कि वो अगले दिन शादी करेंगे। मंदिर की ओर जाते समय बादशाह पुलिस मुखबिर से मिलता है, जिसने अब्दुल को गिरफ्तार किया था। गुस्से में आकर उसने उसे मार डाला और पुलिस के आने पर भाग गया। सपना अपनी शादी में खड़ी होने के कारण उसके समुदाय द्वारा उसका मजाक उड़ाया जाता है। उस रात बाद में बादशाह को एक बच्चा मिलता है जो एक ट्रेन दुर्घटना में बच गया है और मदद के लिए सपना के पास जाता है। सपना गलती से मान लेती है कि बादशाह एक शादीशुदा आदमी है और अपने ही बेटे को उसके पास लाया है। सपना के चाचा पुलिस को बुलाते हैं और बादशाह को सपना को सच्चाई बता, बताए बिना बच्चे के साथ भाग जाते हैं। इस बीच बच्चे के व्याकुल माता पिता आदित्य और ममता अपने बेटे के लापता होने से निपटने के लिए संघर्ष करते हैं। बादशाह लड़के को एक मस्जिद में छोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन बाद में उसे गोद लेने का फैसला करता है। महीनों बीत जाते हैं और अब्दुल अभी भी पुलिस के साथ सहयोग करने से इनकार करता है। बादशाह को बंद करने से इंस्पेक्टर प्रधान का इनकार फाइल यह वादा करते हुए कि वो स्वीकार नहीं करेगा। बादशाह अपने आपराधिक जीवन को पीछे छोड़ देता है और बाबू लोहार के रूप में एक नया ईमानदार जीवन शुरू करता है। बाबू उस लड़के को पालने के लिए, पैसे कमाने के लिए कड़ी मेहनत करता है, जिससे वो राजू नाम देता है और अपना कहता है कि सात साल बाद राजू बड़ा हो गया है और स्कूल जाना शुरू कर देता है। ममता जो स्कूल की ट्रस्टी है, राजू से मिलती है और उसके साथ बन जाती है। यह महसूस नहीं करती कि वो उसका बेटा है। वो उसे उपहारों की बौछार करती है, जिससे बाबू नाराज़ हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि उनके बेटे को भौतिक चीज़ों से दूर किया जा रहा है। अब्दुल जेल से रिहा हो जाता है और सुल्तान के घर जाता है, जिसने यह मान लिया था कि बादशाह को भी कैद कर लिया गया है। अब्दुल ने संघर्ष निष्कर्ष निकाला कि बादशाह ने सौदे से पैसे चुरा लिए और उसे जेल में छोड़ दिया। सुल्तान बदला लेने के लिए कहता है और चाहता है कि बादशाह उसके लिए काम पर लौट आए। अब्दुल सपना को ट्रैक करता है, जो अब एक नाइट क्लब में बार डांसर के रूप में काम करती है और उसे पता चलता है कि उसे पता नहीं है कि बादशाह कहाँ है। जल्द ही अब्दुल को बादशाह की नई पहचान के बारे में पता चलता है और वह उसे पैसे और उसके गायब होने के बारे में बात करता है। बाबू सुल्तान से मिलता है और उससे कहता है कि वो अपना अतीत भूल कर उसे अकेला छोड़ दे, लेकिन सुल्तान ने मना कर दिया। अब्दुल का पीछा करने के बाद इंस्पेक्टर प्रधान बाबू के घर आते हैं और राजू से मिलते हैं।
और वो युवा लड़के के चरित्र से प्रभावित हो जाते हैं और बादशाह को आगे नहीं बढ़ने का फैसला करते हैं। एक स्कूल संगीत का कार्यक्रम के बाद आदित्य यानी कि राजू को घर ले जाते हैं और उसकी बचपन की तस्वीरें सामने आती हैं, जिसे से वो पता चलता है कि राजू उसका बेटा है। वह बाबू को अपने घर आमंत्रित करता है और अपने बेटे की वापसी के लिए विनती करता है, लेकिन बाबू राजू से अलग होने को सहन नहीं कर सकता और मना कर देता है। अब्दुल अपने अपमान का बदला लेने के लिए सपना को बादशाह को मारने के लिए मनाने की कोशिश करता है, लेकिन वो ऐसा करने में असमर्थ है क्योंकि वो ममता को अपने बेटे को वापस करने के लिए बाबू से विनती करता है। अपने बेटे की वापसी के लिए बेताब आदित्य बाबू को अदालत ले जाता है और राजू और ममता की पूरी हिरासत में होने का अधिकार जीत लेता है। बाबू राजू को बचाने के लिए जाता है, लेकिन उसकी संख्या बहुत अधिक है और वो एक पिंजरे में फंस गया है। सुल्तान अपने दो कुत्तों का उपयोग करके राजू को चोट पहुंचाकर बाबू को प्रताड़ित करने का इरादा रखता है। बाबू खुद को मुक्त करने का प्रबंधन करता है और राजू को कुत्तों से बचाता है। इस प्रक्रिया में अब्दुल और सुल्तान की हत्या कर देता है। बादशाह सपना के साथ फिर से जुड़ जाता है और वे राजू को सामूहिक रूप से पालने के लिए आदित्य और ममता के साथ रहने का फैसला करते हैं। जानवर मूवी में बादशाह बाबू लोहार के रूप में Akshay Kumar सुल्तान का दत्तक पुत्र राजू का दत्तक पिता है। सपना के रूप में है Karishma Kapoor, बादशाह की लव इंटरेस्ट। आदित्य कपाड़िया, राज आदित्य ओबराय उर्फ राजू, ममता और आदित्य के बेटे बादशाह के दत्तक पुत्र के रूप में हैं। ममता ओबराय के रूप में Shilpa Shetty हैं। मोहनीश बहल आदित्य ओबराय के रूप में हैं। अब्दुल के रूप में आशुतोष राणा हैं। Ashish Vidyarthi इंस्पेक्टर अर्जुन प्रधान के रूप में हैं। जानी लीवर बजरंगी यानी कि बादशाह के दोस्त के रूप में हैं। सुल्तान के रूप में शक्ति कपूर बादशाह के दत्तक पिता हैं। सुल्तान के गुंडे के रूप में जीतू वर्मा, विशेष उपस्थिति के रूप में कादर खान, पुलिस मुखबिर के रूप में रामी रेड्डी और सपना की दोस्त के रूप में डाली बिंद्रा हैं। सपना के मामा के रूप में मलय चक्रवर्ती हैं। इस फिल्म में संगीत दिया है आनंद मिलिंदो ने और लिखा गया है आनंद मिलिंदो ने पहले लुटेरे और अजय में निर्माता सुनील दर्शन के साथ काम किया था। इस फिल्म के बाद दर्शन ने उनके साथ कभी काम नहीं किया, लेकिन आगे चलकर नदीम श्रवण, संजीव दर्शन और हिमेश रेशमिया को अपने भविष्य के प्रोजेक्ट के लिए साइन किया। संगीत 1999 के सबसे अधिक बिकने वाले एल्बमों में से एक हुआ।
और इस फ़िल्म में कुल नौ गाने हैं जो इस प्रकार हैं। गाना नंबर एक, मेरे सपनों के राजकुमार, इसे गाया है अलका याग्निक ने। नंबर दो, मेरा यार दिलदार, सुखविंदर सिंह, सोनू निगम, जसपिंदर नरूला, अलका याग्निक जी ने संगीत दिया है। नंबर तीन, तुझको ना देखूँ, उदित नारायण, सुनिधि चौहान जी ने संगीत दिया है। नंबर चार, अंगूरी अंगूरी, सपना अवस्थी जी ने आवाज़ दी है। नंबर पाँच, कसम से, उदित नारायण, अलका याग्निक जी ने गाया है। नंबर पाँच छः, पास बुलाती है, अलका याग्निक, सुनिधि चौहान जी ने संगीत दिया है। नंबर सात, जाने वालों जाने वालों, रामशंकर, सोनू निगम, अलका याग्निक जी ने संगीत दिया है। नंबर आठ, मौसम की तरह, मनहर उधास, अलका याग्निक जी ने अपने आवाज़ दी है। नंबर नौ, रिश्ता दिलों का, सुनिधि चौहान जी ने खूब अपने आवाज़ के द्वारा अपने स्वर को बुलंद किया है। अगर इस फ़िल्म के रिलीज और रिसेप्शन की बात की जाए तो रेडिफ की सुकन्या वर्मा ने इसे ना समझी का मामला कहा है। फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर व्यावसायिक रूप से सफल रही। जानवर को 2000 में सभी क्षेत्रों में टिप टॉप वीडियो द्वारा एन टी एस सी प्रारूप एकल डिस्क में डी वी टी पर रिलीज़ किया गया था। एक हाई डेफिनेशन डीवीडी संस्करण जिसमें ऑडियो और वीडियो को डिजिटल के रूप में बहाल किया गया था, बाद में शोरूम इंटरटेनमेंट द्वारा जारी किया गया था। जानवर की बॉक्स ऑफ़िस की सफलता के बाद, जैसे कि उन्होंने अपने पिछले कामों के साथ, दर्शन ने फ़िल्म के टेलीविज़न अधिकारों को बेचने से इनकार कर दिया। उनकी फ़िल्मों के बिना बिके उपग्रह अधिकारों का सामूहिक मूल्य वन मिलियन होने का अनुमान लगाया गया था। दर्शन ने अंततः 2017 में जी को अपनी फ़िल्मों के अधिकार बेच दिए और जानवर का प्रीमियम जी सिनेमा पर हुआ। 2 दिसंबर 2017 को इसकी नाट्य विमोचन के 18 साल बाद। सुनील दर्शन एक भारतीय निर्माता, फ़िल्म निर्देशक, निर्माता और लेखक हैं जो बॉलीवुड उद्योग में काम करते हैं। अगर इनके जीवन की बात की जाए तो दर्शन ने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ सत्तासी में एक फ़िल्म निर्माता के रूप में की थी। इन्होंने फ़िल्म इंतकाम का निर्माण किया, जिसमें सन्नी देओल और अनिल कपूर ने अभिनय किया। उन्नीस में फिल्म लुटेरे का निर्माण किया, जिसका निर्देशन उनके भाई धर्मेंद्र दर्शन ने किया, जिन्होंने फिल्म के साथ निर्देशन की शुरुआत की। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन किया और इसके बाद भाइयों ने कई बार सहयोग किया। सुनील ने खुद उन्नीस सौ छियानवे में एक्शन फिल्म अजय से निर्देशन की शुरुआत की। दर्शन ने फिल्म का निर्माण भी किया और फिल्म के लिए संवाद भी लिखा। फिल्म में सनी देओल और Karishma Kapoor ने अभिनय किया और जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे में महाराष्ट्र में एक थिएटर हड़ताल के बावजूद बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन किया। उन्नीस सौ निन्यानवे में दर्शन ने एक्शन ड्रामा जानवर का निर्देशन किया और निर्माण किया। फिल्म ने Akshay Kumar के साथ उनके पहले सहयोग को चिन्हित किया और फिल्म हिट हो गई। फिल्म में Karishma Kapoor और Shilpa Shetty ने भी अभिनय किया था। दर्शन की अगली फिल्म एक रिश्ता 2001 थी, जिसके उनके द्वारा निर्देशित और निर्मित किया गया था। फिल्म में अमिताभ बच्चन, Akshay Kumar, Karishma Kapoor और जूही चावला ने अभिनय किया था। यह साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक थी। इसे खूब सराहा गया और समीक्षकों ने इसकी सराहना की। उसके बाद इन्होंने अंदाज 2003 का निर्माण किया, जो एक बड़ी हिट थी। बरसात और दोस्ती फ्रेंड्स पावर 2005 जो विदेशों में साल की सबसे बड़ी हिट फिल्मों में से एक थी। उनकी सबसे हालिया फिल्म शका लाका बूम बूम ने बॉक्स ऑफिस पर खराब प्रदर्शन किया। सात साल के अंतराल के बाद दर्शन ने अपने बेटे शिव दर्शन को अपनी फिल्म कर ले प्यार कर ले 2014 में लॉन्च किया। फिल्म को भारतीय बॉक्स ऑफिस पर एक आपदा घोषित किया गया था। 9 दिसंबर 2017 को कुमार का पचासवां जन्मदिन मनाने के लिए जी सिनेमा ने शनिवार की रात अक्षय के साथ वर्ल्ड प्रीमियम की मेज़बानी की। इसने Akshay Kumar की चार फिल्मों का प्रदर्शन किया, जानवर, अंदाज, एक रिश्ता और दोस्ती, फ्रेंड्स फॉर एवर। सभी का निर्माण और निर्देशन दर्शन ने किया था। अगर इनके फिल्मी बायोग्राफी की बात की जाए तो इन्होंने अपने करियर में अच्छा प्रदर्शन किया है। एक रिश्ता, the brand of love a relationship, the brand of love 2001 की भारतीय हिंदी भाषा की ड्रामा फिल्म है, जिसका निर्देशन सुनील दर्शन ने 18 मई 2001 को किया था। फिल्म में अमिताभ बच्चन, Akshay Kumar, राखी गुलजार, जूही चावला, Karishma Kapoor, मोहनीश बहल यह फिल्म थी जिसमें बच्चन और कुमार ने साथ काम किया था। फिल्म की एक फैमिली ड्रामा है, जहां एक बड़े परिवार पर संकट आता है जब पिता यानी कि अमिताभ बच्चन और बेटे Akshay Kumar के बीच विवाद हो जाता है। फिल्म ने वन मिलियन से अधिक की कमाई की, यूएस ग्यारह मिलियन विश्वव्यापी बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया।
रिश्ता मूवी यह सफल व्यवसायी विजय कपूर और पत्नी और चार बच्चों के साथ खुशी से रहते हैं। उनका इकलौता बेटा अजय, जो विदेश में पढ़ता है और विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि प्राप्त कर चुका है, अब घर वापस आ गया है। राजेश पुरोहित परिवार में प्रवेश करता है और विजय और उसकी सबसे बड़ी बेटी प्रीति को कुटिलता से प्रभावित करता है, जबकि उसका मुख्य लक्ष्य अपने परिवार को गरीब बनाना और विजय के भाग्य पर कब्जा करना है। जल्द ही विजय उनकी शादी को मंजूरी दे देता है। इस बीच अजय को निशा थापर से प्यार हो जाता है। विजय उससे पहले पारिवारिक व्यवसाय में अनुभव हासिल करने के लिए मानता है कि हालांकि वैचारिक मतभेदों के परिणामस्वरूप उनके बीच विवाद होता है। फलस्वरूप अजय अपना व्यवसाय शुरू करने के अपने निर्माण पर अडिग हैं। बाद में वो इसके लिए कर्ज देते हैं और गुस्से में विजय ने उससे बाहर निकल दिया निकाल दिया। अजय शादी करता है और निशा के साथ अपने नए घर में चला जाता है। विजय राजेश को सख्त बनाने के लिए पावर ऑफ अटर्नी पर हस्तक्षेप करवाता है और उसे अदालत को एक बड़ी राशि का भुगतान करने के लिए मजबूर किया जाता है, जिसके लिए वो असमर्थ है। इस प्रकार वो दिवालिया हो जाता है और उसका सारा भाग्य राजेश के पास चला जाता है। जैसे ही अजय को पता चलता है कि क्या हुआ, अजय को पता चलता है कि राजेश ने उसके और विजय के बीच बहस को उकसाया था। फिर वो विजय के करीब आने की कोशिश करता है, जिससे निराशा के साथ उसकी शादी संकट पैदा हो जाती है, जो अपने परिवार के साथ अजय के पुनर्मिलन से खुश नहीं है, क्योंकि निशा नाम की लड़की से शादी करने से उनके बीच लगातार बहस के कारण वे अलग हो जाते हैं। उसे पता चलता है कि वो गर्भवती है और अजय घर लौट आता है। अब उसका मिशन अपने परिवार के भाग्य और विजय के विश्वास को वापस करना है, क्योंकि विजय अभी भी उसे माफ़ नहीं कर सकता। आखिरकार अजय और विजय एकजुट हो जाते हैं, हालांकि उन्हें अभी तक भाग्य वापस नहीं करना है। राजेश प्रीति के साथ बुरा व्यवहार करने लगता है, जो घर भी लौट आती है। अपने परिवार के भाग्य को हिंसक रूप से वापस करने के लिए अजय राजेश को एक और पावर ऑफ अटर्नी पर हस्ताक्षर करने के लिए मजबूर करता है, जो कहता है कि पैसा मालिक के पास वापस आ जाता है। इसके साथ विजय अदालती भुगतानों का निपटान करने में सक्षम है। प्रीति राजेश से कहती हैं कि वो उसके परिवार पर किए गए अत्याचारों के लिए उससे निशा और राजेश एकजुट हो जाते हैं। अजय और परिवार अंततः एक साथ आता है और पहले की तरह खुशी से रहने लगा है, लगा रहता है। निशा और अजय एकजुट होकर शादी के बंधन में बंध जाते हैं और अपना जीवन अच्छी तरीके से व्यतीत करने लगते हैं। अमिताभ बच्चन के रूप में विजय कपूर, राखी के रूप में प्रतिमा कपूर, अजय कपूर के रूप में Akshay Kumar, जूही चावला के रूप में प्रीति कपूर पुरोहित, निशा थापर कपूर के रूप में Karishma Kapoor, राजेश पुरोहित के रूप में मोहनीश बहल, सिमोन सिंह से के रूप में प्रिया कपूर, जगमोहन थापरी के रूप में आलोकनाथ लड्डू के रूप में शक्ति कपूर, Ashish Vidyarthi के रूप में हरि सिंह, पुलिस इंस्पेक्टर स्वर्ण विजय सेंगिल के रूप में भारत सक्सेना, अवतार गिल के रूप में विवेक खन्ना और ब्रजभान ब्रज सिंह के रूप में अनंग देसाई, कुनिका स्वीटी आंटी के रूप में सुनील शेट्टी खुद के रूप में विशेष उपस्थिति रमेश के रूप में ब्रजेश हिरजी स्टाल मालिक हैं। मुल मुल्कत गाने में नगमा खुद के रूप में उपस्थिति हैं। Akshay Kumar का जन्म 9 सितंबर उन्नीस सौ सड़सठ को अमृतसर, पंजाब में हुआ था, जिनका असली नाम राजीव हरिओम भाटिया है। वह एक मशहूर फिल्म अभिनेता होने के साथ साथ वह निर्माता और मार्शल आर्ट्स में भी परंपरागत हैं। प्यार से लोग उन्हें अक्की भी कहते हैं। Akshay Kumar ने 125 के ऊपर फिल्मों में काम किया है। उन्हें कई बार उनकी फिल्मों के लिए फिल्म फेयर अवार्ड से नामांकित किया गया है, जिसमें दो बार उन्होंने एक पुरस्कार जीता है। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में वो लंबे समय से काम कर रहे हैं और अपने अनुशासित स्वभाव और दिनचर्या के लिए भी जाने जाते हैं। खिलाड़ियों के खिलाड़ी नाम से मशहूर Akshay Kumar यानी अपनी फिल्मों में ज़्यादातर स्टंट स्वयं ही करते हैं। Akshay Kumar का जन्म अमृतसर में हुआ था। उनके पिता हरिओम भाटिया मिलिट्री ऑफिसर थे। उनकी माता का नाम अरुणा भाटिया है। अक्षय की एक बहन है जिनका नाम अलका भाटिया है। और अगर इनके पढ़ाई की बात की जाए तो उनकी स्कूली पढ़ाई डॉन बॉस्को स्कूल में हुई और आगे की पढ़ाई मुंबई के गुरु नानक खालसा कॉलेज से हुई है। भारत में ताइक्वांडो में ब्लैक बेल्ट हासिल करने के बाद अक्षय ने थाईलैंड के बैंकॉक में मार्शल आर्ट की पढ़ाई की है। वहां से वापस लौटने के बाद Akshay Kumar ने अपना फ़ोटो शूट कराया, जिसके बाद उन्हें फिल्म दीदार के लिए साइन किया गया था। Akshay Kumar की शादी राजेश खन्ना और डिम्पल कपाड़िया की बेटी ट्विंकल खन्ना से हुई है। उनके दो बच्चे भी हैं, जिनका नाम आरव और लड़की नितारा हैं। अगर इनके करियर की बात की जाए तो Akshay Kumar मुख्य अभिनेता के तौर पर अक्षय के करियर की शुरुआत सौगंध फ़िल्म से हुई है। इसके पहले भी मार्शल आर्ट से प्रशिक्षक के रोल में उन्हें आज भी मौका मिला, लेकिन उनमें उनकी बिना श्रेय भूमिका की शुरुआती दौर में उनकी फ़िल्मों को खास प्रतिक्रिया नहीं मिली, लेकिन उनकी खिलाड़ी सीरीज़ की फ़िल्मों में उन्हें बॉलीवुड का खिलाड़ी कुमार बना दिया। पॉपुलर शो में मैन वेज वर्ल्ड में बॉलीवुड के स्टंटमैन यानी खिलाड़ी Akshay Kumar बेयर ग्रिल्स के साथ जंगलों का सफ़र और एडवेंचर्स करते नज़र आएँगे। 11 सितंबर 2020 को इस शो का प्रसारण डिस्कवरी चैनल में किया जाएगा। आपको बता दें कि इससे पहले प्रधानमंत्री मोदी जी और साउथ के सुपरस्टार रजनीकांत भी बेयर ग्रिल्स के साथ जंगलों का एडवेंचर भरा सफ़र चुनेंगे। 4 सितंबर 2020 को Akshay Kumar ने पीएम मोदी जी के साथ मिलकर आत्मनिर्भर भारत के तहत गेमिंग एफ़ ए यू जी की घोषणा की है। ये गेमिंग बहुत ही जल्द इंडिया में लॉन्च होने वाला है। Akshay Kumar की अगर गर्लफ्रेंडों की बात की जाए तो पहली गर्लफ्रेंड पूजा बन्ना है। कहा जाता है कि फ़िल्मों में आने से पहले अक्षय का अफेयर उस दौर की मशहूर मॉडल पूजा बत्रा के साथ था। यह तक कि दोनों की सगाई भी हो चुकी थी, लेकिन फिल्मी दुनिया का चकाचौंध असर इस रिश्ते पर पड़ा और दोनों अलग हो गए। उपसा रेखा से भी रहा अफेयर। अपनी हर उम्र हीरोइन से रोमांस करने के लिए मशहूर Akshay Kumar के अफेयर के चर्चे बॉलीवुड की एवरग्रीन हीरोइनों रेखा के साथ भी सुनाई दिया। माना जाता है कि फ़िल्म खिलाड़ियों का खिलाड़ी की शूटिंग के दौरान दोनों एक दूसरे से काफ़ी करीब आ गए थे। रेखा उम्र में अक्षय से काफ़ी बड़ी थी, जिस वजह से यह अफेयर काफ़ी कंट्रोवर्शियल रहा। हालाँकि रेखा और अक्षय दोनों ने ही इस बारे में मीडिया में हमेशा कुछ कहने से बचते हुए नज़र आए। रवीना के भी दीवाने रह चुके हैं खिलाड़ी Akshay Kumar. Shilpa Shetty से पहले Akshay Kumar का अफेयर बॉलीवुड एक्ट्रेस रवीना टंडन के साथ था। रवीना टंडन अपने दौर की बेहद ग्लैमरस हीरोइनों में फहरिस्त में शामिल थी। यह भी कहा जाता है कि जिस समय अक्षय रवीना को ट्रेट कर रहे थे, ठीक उसी समय वो Shilpa Shetty को भी डेट कर रहे थे। शायद इसी वजह से रवीना ने अक्षय से अपने रिश्ते को ख़त्म करना ही बेहतर समझा और दोनों की राहें एक दूसरे से जुदा हो गईं। नब्बे के दशक में शिल्पा से था अफेयर। ट्विंकल खन्ना से शादी करने से पहले अक्षय का अफेयर Shilpa Shetty के साथ था। नब्बे के दशक में Akshay Kumar और Shilpa Shetty बॉलीवुड के हॉट कपल्स में से शुमार थे। शिल्पा ने एक इंटरव्यू में खुद यह बात मानी थी कि उन्होंने अक्षय से मंगनी कर ली थी, लेकिन अक्षय के दिल फेंक रवैये की वजह से दोनों के रिश्तों में दरार आ चुकी थी। रेखा के बाद प्रियंका चोपड़ा के साथ कंट्रोवर्शियल इश्क। ऐसा माना जाता है कि अक्की शादी के बाद सुधर गए, लेकिन उनका सबसे कंट्रोवर्शियल अफेयर भी शादी के बाद हुआ। फिल्म अंदाज की शूटिंग के दौरान अभिनेत्री प्रियंका चोपड़ा के साथ उनका अफेयर काफ़ी परवान चढ़ा, जिसकी भनक पत्नी ट्विंकल तक भी पहुंच गई, जिसके बाद अक्षय और ट्विंकल के बीच मनमुटाव की खबरें आई, लेकिन अपने परिवार के खातिर अक्षय इस रिश्ते से बाहर निकल गए। पहले प्रेमिका, बाद में पत्नी बनी ट्विंकल खन्ना। 17 जनवरी 2001 को ट्विंकल खन्ना के साथ शादी के बंधन में बंधे Akshay Kumar आज एक खुशहाल शादीशुदा जिंदगी जी रहे हैं। लेकिन बहुत कम लोग ये बात जानते हैं कि अक्षय ट्विंकल खन्ना से शादी करने के मूड में नहीं थे, लेकिन ट्विंकल की मां डिम्पल कपाड़िया के दबाव के आगे Akshay Kumar को झुकना पड़ा। आखिरकार दोनों ने शादी कर ली। दोनों के दो बच्चे भी हैं। शादी के बाद अक्षय ने अपनी प्ले बॉय इमेज छोड़ दी और आज दोनों खुशहाल ज़िंदगी बिता रहे हैं। Akshay Kumar की पॉपुलर फिल्में खिलाड़ी, बेबी, पैडमैन, टॉयलेट एक प्रेम कथा, केसरी आदि फिल्में हैं। जूही चावला की बात की जाए तो जूही चावला एक भारतीय फिल्म एक्ट्रेस, मॉडल, फिल्म निर्माता हैं। उन्नीस सौ चौरासी मिस इंडिया सौंदर्य पृष्ठ के विजेता हैं। जूही चावला ने एक एक्टिंग करियर में दो फिल्म फेयर पुरस्कार भी अपने नाम कर चुकी हैं। चावला ने बंगाली, पंजाबी, मलयालम, तमिल, कन्नड़ और तेलुगु भाषा फिल्मों के अलावा मुख्य रूप से हिंदी भाषा फिल्मों में काम किया है। जूही चावला मध्य अस्सी नब्बे के दशक की प्रसिद्ध एक्ट्रेस रह चुकी हैं और साथ ही अपने कॉमेडिक समय और जीवंत स्क्रीन पर व्यक्तिगत के लिए प्रशंसा प्राप्त की है। अगर इनके जीवन की बात की जाए तो जूही चावला का जन्म तेरह नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को लुधियाना, पंजाब में हुआ था। जूही चावला के पिता पंजाब और ममता गुजराती हैं, माता इनकी गुजराती हैं। उनके पिता भारतीय राजस्व सेवा आईआरएस के अधिकारी थे। उन्होंने पोर्ट कॉन्वेंट स्कूल मुंबई से अपनी स्कूली शिक्षा पूरी की है और एचआर में विशेषता के साथ मुंबई के सिडनहम कॉलेज से स्नातक की डिग्री हासिल की है। पढ़ाई खत्म हो करने के बाद जूही चावला ने वर्ष उन्नीस सौ चौरानबे में मिस इंडिया प्रतियोगिता में हिस्सा लिया और अपने किताब नाम किया था। साथ ही उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में सर्वश्रेष्ठ कॉस्ट्यूम पुरस्कार भी जीता। इनकी शादी जूही चावला की धड़ी बिजनेसमैन जय मेहता से हुई है। उनके दो बच्चे हैं, अर्जुन और जाह्नवी कपूर। जय मेहता और Juhi Chawla Indian Premier League team Kolkata Knight Riders के सह मालिक हैं, जिन्होंने शाहरुख खान के साथ अपनी कंपनी रेड मिर्च एंटरटेनमेंट के साथ भागीदारी की है। इनके भाई बॉबी चावला लाल मिर्च एंटरटेनमेंट के सीईओ थे। अगर इनके करियर की बात की जाए तो जूही चावला ने अपने करियर की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ छियासी में फिल्म संतुलन से की थी। हालांकि ये बिग फिल्म बिग बॉक्स पर सफल नहीं हो पाई। इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में जूही चावला ने कन्नड़ सिनेमा की फिल्म प्रेमलोक से की। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही और जूही चावला को काफ़ी सराहना मिली। इसके बाद जूही चावला को वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में फिल्म कयामत से कयामत तक फिल्म मिली। इस फिल्म में जूही चावला के साथ आमिर खान की जोड़ी बड़े पर्दे पर नजर आई और फिल्म ज़बरदस्त हिट साबित हुई और इसके बाद जूही चावला ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। जूही चावला उन्नीस सौ चौरासी में मिस इंडिया की किताब हासिल कर चुकी हैं और साथ ही वह उन्नीस सौ चौरासी में मिस यूनिवर्स बेस्ट कॉस्ट्यूम का भी अवार्ड जीत चुकी हैं। जानवर मूवी में Karishma Kapoor ने भी अपने अभिनय को बखूबी निभाया है। अगर इनके जन्म की बात की जाए तो इनका जन्म 25 जून 1974 को एक भारतीय अभिनेत्री हैं जो हिंदी फिल्मों में काम करती हैं। मुंबई में जन्मी और पली बढ़ी वो Karishma Kapoor की सदस्य हैं, कपूर परिवार की सदस्य हैं और उन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे में फिल्म प्रेम कैदी के साथ अभिनय की शुरुआत की। उन्होंने कई पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है, जिसमें एक राष्ट्रीय फिल्मफेयर पुरस्कार और चार फिल्मफेयर पुरस्कार शामिल हैं। इनका जन्म 25 जून 1974 को हुआ था। उम्र इनकी सैंतालीस वर्ष है। कपूर ने जिगर उन्नीस सौ बानवे में, अनाड़ी उन्नीस सौ तिरानवे में, राजा बाबू उन्नीस सौ चौरानवे में, कूली नंबर वन उन्नीस सौ पंचानवे में, साजन चले ससुराल उन्नीस सौ छियानवे में और जीत उन्नीस सौ छियानवे में कई बॉक्स ऑफिस हिट फिल्मों में अभिनय किया। हालांकि यह रोमांटिक ड्रामा राजा हिंदुस्तानी उन्नीस सौ छियानवे में उनके चित्रण था, जिनसे उन्होंने सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता और संगीतमय रोमांस दिल तो पागल है उन्नीस सौ सत्तानवे में, जिसके लिए उन्होंने फिल्मफेयर पुरस्कार और सर्वश्रेष्ठ सहायक फिल्मफेयर पुरस्कार भी जीता। अभिनेत्री जिसने उन्हें हिंदी सिनेमा की एक प्रमुख अभिनेत्री के रूप में स्थापित किया गया है, जिससे उन्हें प्रशंसा और स्टारडम मिला। कपूर ने डेविड धवन की पांच रोमांटिक कॉमेडी जुड़वा उन्नीस सौ सत्तानवे में, हीरो नंबर वन उन्नीस सौ में, बीबी नंबर वन उन्नीस सौ निन्यानवे में, हसीना मान जाएगी उन्नीस सौ निन्यानवे में और दुल्हन हम ले जाएंगे 2000 में अभिनय करके अपनी स्थिति को मजबूत किया, जिसमें से सभी व्यावसायिक सफलताएं थीं। साथ ही पारिवारिक नाटक हम साथ साथ हैं उन्नीस सौ निन्यानवे में 2001 के साथ दशक की शुरुआत में कपूर ने फिजा 2000 और जुबैदा 2001 नाटकों में अपनी नामांकन की भूमिकाओं के लिए फिल्मफेयर से सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री की सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता और शक्ति द पावर में अपने प्रदर्शन के लिए प्रशंसा प्राप्त की। 2002 में उन्होंने 2004 में अभिनय से विश्राम लिया और अब तक से छिटपुट रूप से अभिनय किया, जिसमें थ्रिलर डेंजरस डेंजरस इश्क 2012 और विशेष श्रृंखला मेटडहुड शामिल है। कपूर ने 2003-2016 तक व्यवसायिक संजय कपूर से शादी की थी। दंपति के दो बच्चे एक साथ हैं। कपूर ने टेलीविज़न श्रृंखला Karishma the miracle of destiny 2003-2004 में नाम मात्र का किरदार निभाया है और कई रियलिटी शो के लिए एक प्रतिभा न्यायाधीश के रूप में भी चित्रित किया गया है। अगर इनके प्रारंभिक जीवन की बात की जाए तो Karishma Kapoor का जन्म 25 जून 1974 को मुंबई में अभिनेता रणधीर कपूर और बबीता नी शिवदासानी के घर हुआ था। उनकी छोटी बहन करीना भी एक फिल्म अभिनेत्री हैं। उनके दादा अभिनेता और फिल्म निर्माता राज कपूर थे, जबकि उनके नाना अभिनेता हरि शिवदासानी थे। उनके परदादा अभिनेता पृथ्वीराज कपूर थे। अभिनेता ऋषि और राजीव कपूर उनके चाचा हैं, जबकि अभिनेत्री नीतू सिंह और उद्यमी नीतू नंदा उनकी मौसी हैं। उनके पहले चचेरे भाइयों में जैन और निखिल नंदा, अभिनेता शम्मी और शशि उनके चाचा हैं और दिवंगत अभिनेत्री साधना उनकी मां हैं, पहली चचेरी बहन थी। कपूर को उनके घर पर औपचारिक रूप से लोलो कहा जाता था। कपूर के अनुसार लोलो का नाम उनकी मां द्वारा इतालवी अभिनेत्री जीना लोलो ब्रिगिडा के संदर्भ में दिए जाने के बाद लिया गया था। उनके गाने और नाना दोनों क्रमशः पेशावर, लायलपुर और कराची से थे, जो भारत के विभाजन से पहले अपने फिल्मी करियर के लिए बॉम्बे चले आए थे। कपूर अपने पिता की ओर पंजाबी, हिंदू, सिंधी, हिंदू और ब्रिटिश मूल की हैं। विशेष रूप से अभिनेत्री श्रीदेवी और माधुरी दीक्षित के काम से प्रेरित कपूर बचपन से ही अभिनय करने से के इच्छुक थीं। बड़े होने के दौरान Karishma Kapoor नियमित रूप से पुरस्कार समारोहों में शामिल होती गईं और अपने माता-पिता के साथ फिल्म सेट पर जाती गईं। हालांकि उनकी पारिवारिक पृष्ठभूमि मजबूत है। उनके पिता ने फिल्मों में काम करने वाली महिलाओं को अस्वीकार कर दिया था, क्योंकि उनका मानना था कि यह परंपरा पारिवारिक मातृ कर्तव्यों और परिवार में महिलाओं की ज़िम्मेदारी के विपरीत है। जानवर मूवी सुनील दर्शन द्वारा निर्देशित भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फ़िल्म है। यह फ़िल्म 24 दिसंबर 1999 को रिलीज़ हुई है। इस फ़िल्म में Akshay Kumar, Karishma Kapoor और Shilpa Shetty प्रमुख भूमिकाओं में हैं। फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी और इसने कुमार और Shilpa Shetty के साथ घटते करियर को पुनर्जीवित किया है। फ़िल्म 2004 में बंगाली में मस्तान के रूप में बनाई गई थी और 2001 में बंगाली बांग्लादेश में मुखोमुखी के रूप में बनाई गई थी। इस फ़िल्म को निर्देशित किया था सुनील दर्शन जी ने और इस फ़िल्म को लिखा है रॉबर्ट रॉबिन भट्ट के के सिंह ने और इसे निर्मित किया है सुनील दर्शन ने और इस फ़िल्म को अभिनीत किया है Akshay Kumar, Karishma Kapoor, Shilpa Shetty, मोहनीश बहली। छायांकन किया है समीर रेड्डी ने और इस फ़िल्म को संपादित किया है संजय संकाला और संगीत दिया है आनंद मिलिंदो ने और उत्पादन कंपनी श्री कृष्ण इंटरनेशनल और इसे वितरित किया है शुमारू इंटरटेनमेंट और यह मूवी रिलीज़ हुई थी 24 दिसंबर 1999 को। इसकी कार्यकारी समय एक सौ इकसठ मिनट है। देश, भाषा और इसके बजट की बात की जाए तो 45 मिलियन, अगर बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन की बात की जाए तो 124 मिलियन की कमाई की थी। ये बात तो है उस समय की जब उसकी माँ भूख से मर जाती है तो अनाथ हो जाता है बाबू यानी कि Akshay Kumar को सुल्तान एक महत्वाकांक्षी स्थानीय अपराधी ले जाता है। सुल्तान ने अपने भतीजे अब्दुल के नेतृत्व में लड़कों के एक समूह को इकट्ठा किया, जिससे वो उसके लिए काम करने की प्रशिक्षित करता है। बाबू बड़ा होकर बादशाह बनता है, जो सुल्तान के लिए काम करने वाला एक पेशेवर अपराधी है। एक आभूषण की दुकान को लूटने के बाद बादशाह और अब्दुल को पुलिस पीछा करती है, लेकिन भागने में सफल हो जाते हैं। अगले दिन बादशाह सपना यानी कि Karishma Kapoor को देखता है, एक गरीब सड़क कलाकार पैसे के लिए गाना और नाचना। बादशाह उसके फटे और पुराने कपड़ों को बदलने के लिए उसे बड़ी रकम देता है और सपना उसमें दिलचस्पी लेने लगती है। घर लौटने पर बादशाह ने इंस्पेक्टर प्रधान को उसका इंतज़ार करते हुए पाया और दोनों एक दूसरे को धमकाते हुए शब्दों के युद्ध में उलझे हुए हैं। इंस्पेक्टर ने बादशाह की आपराधिक गतिविधियों को समाप्त करने की कसम खाई है। हथियारों के आदान प्रदान के दौरान बादशाह और अब्दुल को पुलिस पकड़ ले जाती है और उनका पीछा करती है। बादशाह के हाथ में गोली लग जाती है और अराजकता के कारण उनके दोनों वाहन दुर्घटनाग्रस्त हो जाते हैं। इंस्पेक्टर प्रधान अपनी कार में फंस जाता है और बादशाह उसे बाहर निकालने में मदद करता है। बचाए जाने के बावजूद इंस्पेक्टर बादशाह को गिरफ्तार करने की कोशिश करता है, जो भागने में सफल हो जाता है, लेकिन बुरी तरह से घायल हो जाता है। अब्दुल बादशाह को छोड़कर मदद लेने जाता है। सपना बादशाह को ढूंढती है और ठीक होने पर उसकी देखभाल करती है, उसे अपने घर ले जाती है। अब्दुल बादशाह का दौरा करता है और उसे शहर में पुलिस की बढ़ती उपस्थिति के बारे में अपडेट करता है। उसे अस्थायी रूप से सपना के साथ रहने की सलाह देता है। सपना के पास पैसे खत्म हो जाते हैं और उसके लालची चाचा उसे धोखा देते हैं, जो उसे बताता है कि उसने उसके लिए एक ऋण की व्यवस्था की है। इसके बजाय उसे पता चलता है कि उसके चाचा ने उसके साथ आदमी को शराब की बोतल के लिए बेच दिया, जो उसके साथ बलात्कार करने का प्रयास करता है। बादशाह ने उसे बचाने के लिए समय पर आता है और कहता है कि नियत के नियत ने उन्हें साथ लाया है। बादशाह सपना के सामने अपने आपराधिक जीवन को कबूल करता है और कहता है कि वो उससे शादी करने और शांति से रहने के लिए शहर और अपने अजीत को पीछे छोड़ने को तैयार है, लेकिन वो एक और काम करने का इरादा रखता है ताकि भविष्य के लिए उनके पास पर्याप्त पैसा हो जाए। एक गुप्त पुलिस मुखबिर के साथ सौदा करने के बाद अब्दुल को गिरफ्तार कर लिया जाता है और बादशाह को एक इमारत की छत पर घेर लिया जाता है, लेकिन वो भाग जाता है। इस बीच सपना के चाचा ने उन्हें और बादशाह के रिश्ते पर सवाल उठाते हुए उसे अपमानित किया। बादशाह सार्वजनिक रूप से सपना के लिए अपनी भावनाओं की घोषणा करता है और घोषणा करता है कि वो अगले दिन शादी करेंगे। मंदिर की ओर जाते समय बादशाह पुलिस मुखबिर से मिलता है, जिसने अब्दुल को गिरफ्तार किया था। गुस्से में आकर उसने उसे मार डाला और पुलिस के आने पर भाग गया। सपना अपनी शादी में खड़ी होने के कारण उसके समुदाय द्वारा उसका मजाक उड़ाया जाता है। उस रात बाद में बादशाह को एक बच्चा मिलता है जो एक ट्रेन दुर्घटना में बच गया है और मदद के लिए सपना के पास जाता है। सपना गलती से मान लेती है कि बादशाह एक शादीशुदा आदमी है और अपने ही बेटे को उसके पास लाया है। सपना के चाचा पुलिस को बुलाते हैं और बादशाह को सपना को सच्चाई बता, बताए बिना बच्चे के साथ भाग जाते हैं। इस बीच बच्चे के व्याकुल माता पिता आदित्य और ममता अपने बेटे के लापता होने से निपटने के लिए संघर्ष करते हैं। बादशाह लड़के को एक मस्जिद में छोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन बाद में उसे गोद लेने का फैसला करता है। महीनों बीत जाते हैं और अब्दुल अभी भी पुलिस के साथ सहयोग करने से इनकार करता है। बादशाह को बंद करने से इंस्पेक्टर प्रधान का इनकार फाइल यह वादा करते हुए कि वो स्वीकार नहीं करेगा। बादशाह अपने आपराधिक जीवन को पीछे छोड़ देता है और बाबू लोहार के रूप में एक नया ईमानदार जीवन शुरू करता है। बाबू उस लड़के को पालने के लिए, पैसे कमाने के लिए कड़ी मेहनत करता है, जिससे वो राजू नाम देता है और अपना कहता है कि सात साल बाद राजू बड़ा हो गया है और स्कूल जाना शुरू कर देता है। ममता जो स्कूल की ट्रस्टी है, राजू से मिलती है और उसके साथ बन जाती है। यह महसूस नहीं करती कि वो उसका बेटा है। वो उसे उपहारों की बौछार करती है, जिससे बाबू नाराज़ हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि उनके बेटे को भौतिक चीज़ों से दूर किया जा रहा है। अब्दुल जेल से रिहा हो जाता है और सुल्तान के घर जाता है, जिसने यह मान लिया था कि बादशाह को भी कैद कर लिया गया है। अब्दुल ने संघर्ष निष्कर्ष निकाला कि बादशाह ने सौदे से पैसे चुरा लिए और उसे जेल में छोड़ दिया। सुल्तान बदला लेने के लिए कहता है और चाहता है कि बादशाह उसके लिए काम पर लौट आए। अब्दुल सपना को ट्रैक करता है, जो अब एक नाइट क्लब में बार डांसर के रूप में काम करती है और उसे पता चलता है कि उसे पता नहीं है कि बादशाह कहाँ है। जल्द ही अब्दुल को बादशाह की नई पहचान के बारे में पता चलता है और वह उसे पैसे और उसके गायब होने के बारे में बात करता है। बाबू सुल्तान से मिलता है और उससे कहता है कि वो अपना अतीत भूल कर उसे अकेला छोड़ दे, लेकिन सुल्तान ने मना कर दिया। अब्दुल का पीछा करने के बाद इंस्पेक्टर प्रधान बाबू के घर आते हैं और राजू से मिलते हैं और वो युवा लड़के के चरित्र से प्रभावित हो जाते हैं और बादशाह को आगे नहीं बढ़ने का फैसला करते हैं। एक स्कूल संगीत का कार्यक्रम के बाद आदित्य यानी कि राजू को घर ले जाते हैं और उसकी बचपन की तस्वीरें सामने आती हैं, जिसे से वो पता चलता है कि राजू उसका बेटा है। वह बाबू को अपने घर आमंत्रित करता है और अपने बेटे की वापसी के लिए विनती करता है, लेकिन बाबू राजू से अलग होने को सहन नहीं कर सकता और मना कर देता है। अब्दुल अपने अपमान का बदला लेने के लिए सपना को बादशाह को मारने के लिए मनाने की कोशिश करता है, लेकिन वो ऐसा करने में असमर्थ है क्योंकि वो ममता को अपने बेटे को वापस करने के लिए बाबू से विनती करता है। अपने बेटे की वापसी के लिए बेताब आदित्य बाबू को अदालत ले जाता है और राजू और ममता की पूरी हिरासत में होने का अधिकार जीत लेता है। बाबू राजू को बचाने के लिए जाता है, लेकिन उसकी संख्या बहुत अधिक है और वो एक पिंजरे में फंस गया है। सुल्तान अपने दो कुत्तों का उपयोग करके राजू को चोट पहुंचाकर बाबू को प्रताड़ित करने का इरादा रखता है। बाबू खुद को मुक्त करने का प्रबंधन करता है और राजू को कुत्तों से बचाता है। इस प्रक्रिया में अब्दुल और सुल्तान की हत्या कर देता है। बादशाह सपना के साथ फिर से जुड़ जाता है और वह राजू को सामूहिक रूप से पालने के लिए आदित्य और ममता के साथ रहने का फैसला करते हैं। जानवर मूवी में बादशाह बाबू लोहार के रूप में Akshay Kumar सुल्तान का दत्तक पुत्र राजू का दत्तक पिता है। सपना के रूप में है Karishma Kapoor, बादशाह की लव इंटरटेस्ट। आदित्य कपाड़िया, राज आदित्य ओबराय उर्फ राजू, ममता और आदित्य के बेटे बादशाह के दत्तक पुत्र के रूप में हैं। ममता ओबराय के रूप में Shilpa Shetty हैं। मोहनीश बहल आदित्य ओबराय के रूप में हैं। अब्दुल के रूप में आशुतोष राणा हैं। Ashish Vidyarthi इंस्पेक्टर अर्जुन प्रधान के रूप में हैं। जानी लीवर बजरंगी यानी कि बादशाह के दोस्त के रूप में हैं। सुल्तान के रूप में शक्ति कपूर बादशाह के दत्तक पिता हैं। सुल्तान के गुंडे के रूप में जीतू वर्मा, विशेष उपस्थिति के रूप में कादर खान, पुलिस मुखबिर के रूप में रामी रेड्डी और सपना की दोस्त के रूप में डाली बिंद्रा हैं। सपना के मामा के रूप में मलय चक्रवर्ती हैं। इस फिल्म में संगीत दिया है आनंद मिलिंदो ने और लिखा गया है आनंद मिलिंदो ने पहले लुटेरे और अजय में निर्माता सुनील दर्शन के साथ काम किया था। इस फिल्म के बाद दर्शन ने उनके साथ कभी काम नहीं किया, लेकिन आगे चलकर नदीम श्रवण, संजीव दर्शन और हिमेश रेशमिया को अपने भविष्य के प्रोजेक्ट के लिए साइन किया। संगीत 1999 के सबसे अधिक बिकने वाले एल्बमों में से एक हुआ और इस फिल्म में कुल नौ गाने हैं जो इस प्रकार हैं। गाना नंबर एक, मेरे सपनों के राजकुमार, इसे गाया है अलका याग्निक ने। नंबर दो, मेरा यार दिलदार, सुखविंदर सिंह, सोनू निगम, जसपिंदर नरूला, अलका याग्निक जी ने संगीत दिया है। नंबर तीन, तुझको ना देखूं उदित नारायण, सुनिधि चौहान जी ने संगीत दिया है। नंबर चार अंगूरी अंगूरी सपना अवस्थी जी ने आवाज़ दी है। नंबर पाँच कसम से उदित नारायण, अलका याग्निक जी ने गाया है। नंबर पाँच छः पास बुलाती है अलका याग्निक, सुनिधि चौहान जी ने संगीत दिया है। नंबर सात जाने वालों जाने वालों रामशंकर, सोनू निगम, अलका याग्निक जी ने संगीत दिया है। नंबर आठ मौसम की तरह मनहर उदास अलका याग्निक जी ने अपने आवाज़ दी है। नंबर नौ रिश्ता दिलों का सुनिधि चौहान जी ने खूब अपने आवाज़ के द्वारा अपने स्वर को बुलंद किया है। अगर इस फिल्म के रिलीज और रिसेप्शन की बात की जाए तो रेडिफ की सुकन्या वर्मा ने इसे ना समझी का मामला कहा है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर व्यावसायिक रूप से सफल रही। जानवर को 2000 में सभी क्षेत्रों में टिप टॉप वीडियो द्वारा एन टी एस सी प्रारूप एकल डिस्क में डी वी टी पर रिलीज किया गया था। एक हाई डेफिनेशन डी वी डी संस्करण जिसमें ऑडियो और वीडियो को डिजिटल के रूप में बहाल किया गया था, बाद में शोरूम इंटरटेनमेंट द्वारा जारी किया गया था। जानवर की बॉक्स ऑफिस की सफलता के बाद, जैसे कि उन्होंने अपने पिछले कामों के साथ, दर्शन ने फिल्म के टेलीविज़न अधिकारों को बेचने से इनकार कर दिया। उनकी फिल्मों के बिना बिके उपग्रह अधिकारों का सामूहिक मूल्य वन मिलियन होने का अनुमान लगाया गया था। दर्शन ने अंततः 2017 में जी को अपनी फिल्मों के अधिकार बेच दिए और जानवर का प्रीमियम जी सिनेमा पर हुआ। 2 दिसंबर 2017 को इसकी नाट्य विमोचन के 18 साल बाद। सुनील दर्शन एक भारतीय निर्माता, फिल्म निर्देशक, निर्माता और लेखक हैं जो बॉलीवुड उद्योग में काम करते हैं। अगर इनके जीवन की बात की जाए तो दर्शन ने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ सत्तासी में एक फिल्म निर्माता के रूप में की थी। इन्होंने फिल्म इंतकाम का निर्माण किया जिसमें सन्नी देओल और अनिल कपूर ने अभिनय किया। उन्नीस सौ तिरानबे में फिल्म लुटेरे का निर्माण किया जिसका निर्देशन उनके भाई धर्मेंद्र दर्शन ने किया, जिन्होंने फिल्म के साथ निर्देशन की शुरुआत की। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन किया और इसके बाद भाइयों ने कई बार सहयोग किया। सुनील ने खुद उन्नीस सौ छियानवे में एक्शन फिल्म अजय से निर्देशन की शुरुआत की। दर्शन ने फिल्म का निर्माण भी किया और फिल्म के लिए संवाद भी लिखा। फिल्म में सनी देओल और Karishma Kapoor ने अभिनय किया और जनवरी उन्नीस में महाराष्ट्र में एक थिएटर हड़ताल के बावजूद बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन किया। 1999 में दर्शन ने एक्शन ड्रामा जानवर का निर्देशन किया और निर्माण किया। फिल्म ने Akshay Kumar के साथ उनके पहले सहयोग को चिन्हित किया और फिल्म हिट हो गई। फिल्म में Karishma Kapoor और Shilpa Shetty ने भी अभिनय किया था। दर्शन की अगली फिल्म एक रिश्ता 2001 थी, जिसके उनके द्वारा निर्देशित और निर्मित किया गया था। फिल्म में अमिताभ बच्चन, Akshay Kumar, Karishma Kapoor और जूही चावला ने अभिनय किया था। यह साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक थी। इसे खूब सराहा गया और समीक्षकों ने इसकी सराहना की। उसके बाद इन्होंने अंदाज 2003 का निर्माण किया, जो एक बड़ी हिट थी। बरसात और दोस्ती फ्रेंड्स पावर वर 2005 जो विदेशों में साल की सबसे बड़ी हिट फिल्मों में से एक थी। उनकी सबसे हालिया फिल्म शका लाका बूम बूम ने बॉक्स ऑफिस पर खराब प्रदर्शन किया। सात साल के अंतराल के बाद दर्शन ने अपने बेटे शिव दर्शन को अपनी फिल्म कर ले प्यार कर ले 2014 में लॉन्च किया। फिल्म को भारतीय बॉक्स ऑफिस पर एक आपदा घोषित किया गया था। 9 दिसंबर 2017 को कुमार का पचासवां जन्मदिन मनाने के लिए जी सिनेमा ने शनिवार की रात अक्षय के साथ वर्ल्ड प्रीमियम की मेज़बानी की। इसने Akshay Kumar की चार फिल्मों का प्रदर्शन किया, जानवर, अंदाज, एक रिश्ता और दोस्ती, फ्रेंड्स फॉर एवर। सभी का निर्माण और निर्देशन दर्शन ने किया था। अगर इनके फिल्मी बायोग्राफी की बात की जाए तो इन्होंने अपने करियर में अच्छा प्रदर्शन किया है। Ek Rishta, the brand of love a relationship, the brand of love 2001 की भारतीय हिंदी भाषा की ड्रामा फिल्म है, जिसका निर्देशन सुनील दर्शन ने 18 मई 2001 को किया था। फिल्म में अमिताभ बच्चन, Akshay Kumar, राखी गुलजार, जूही चावला, Karishma Kapoor, मोहनीश बहल यह फिल्म थी जिसमें बच्चन और कुमार ने साथ काम किया था। फिल्म की एक फैमिली ड्रामा है जहां एक बड़े परिवार पर संकट आता है जब पिता यानी कि अमिताभ बच्चन और बेटे Akshay Kumar के बीच विवाद हो जाता है। फिल्म ने वन मिलियन से अधिक की कमाई की, यूएस ग्यारह मिलियन विश्वव्यापी बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया। रिश्ता मूवी यह सफल व्यवसायी विजय कपूर और पत्नी और चार बच्चों के साथ खुशी से रहते हैं। उनका इकलौता बेटा अजय जो विदेश में पढ़ता है और विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि प्राप्त कर चुका है।
अब घर वापस आ गया है। राजेश पुरोहित परिवार में प्रवेश करता है और विजय और उसकी सबसे बड़ी बेटी प्रीति को कुटिलता से प्रवाहित करता है, जबकि उसका मुख्य लक्ष्य अपने परिवार को गरीब बनाना और विजय के भाग्य पर कब्जा करना है। जल्द ही विजय उनकी शादी को मंजूरी दे देता है। इस बीच अजय को निशा थापर से प्यार हो जाता है। विजय उससे पहले पारिवारिक व्यवसाय में अनुभव हासिल करने के लिए मानता है कि हालांकि वैचारिक मतभेदों के परिणामस्वरूप उनके बीच विवाद होता है। फलस्वरूप अजय अपना व्यवसाय शुरू करने के अपने निर्माण पर अडिग हैं। बाद में वो इसके लिए कर्ज देते हैं और गुस्से में विजय ने उससे बाहर निकल दिया निकाल दिया। अजय शादी करता है और निशा के साथ अपने नए घर में चला जाता है। विजय राजेश को सख्त बनाने के लिए पावर ऑफ अटर्नी पर हस्तक्षेप करवाता है और उसे अदालत को एक बड़ी राशि का भुगतान करने के लिए मजबूर किया जाता है, जिसके लिए वो असमर्थ है। इस प्रकार वो दिवालिया हो जाता है और उसका सारा भाग्य राजेश के पास चला जाता है। जैसे ही अजय को पता चलता है कि क्या हुआ, अजय को पता चलता है कि राजेश ने उसके और विजय के बीच बहस को उकसाया था। फिर वो विजय के करीब आने की कोशिश करता है, जिससे निराशा के साथ उसकी शादी संकट पैदा हो जाती है, जो अपने परिवार के साथ अजय के पुनर्मिलन से खुश नहीं है, क्योंकि निशा नाम की लड़की से शादी करने से उनके बीच लगातार बहस के कारण वे अलग हो जाते हैं। उसे पता चलता है कि वो गर्भवती है और अजय घर लौट आता है। अब उसका मिशन अपने परिवार के भाग्य और विजय के विश्वास को वापस करना है, क्योंकि विजय अभी भी उसे माफ़ नहीं कर सकता। आखिरकार अजय और विजय एकजुट हो जाते हैं, हालांकि उन्हें अभी तक भाग्य वापस नहीं करना है। राजेश प्रीति के साथ बुरा व्यवहार करने लगता है, जो घर भी लौट आती है। अपने परिवार के भाग्य को हिंसक रूप से वापस करने के लिए अजय राजेश को एक और पावर ऑफ अटर्नी पर हस्ताक्षर करने के लिए मजबूर करता है, जो कहता है कि पैसा मालिक के पास वापस आ जाता है। इसके साथ विजय अदालती भुगतानों का निपटान करने में सक्षम है। प्रीति राजेश से कहती हैं कि वो उसके परिवार पर किए गए अत्याचारों के लिए उससे निशा और राजेश एकजुट हो जाते हैं। अजय और परिवार अंततः एक साथ आता है और पहले की तरह खुशी से रहने लगा है लगा रहता है। निशा और अजय एकजुट होकर शादी के बंधन में बंध जाते हैं और अपना जीवन अच्छी तरीके से व्यतीत करने लगते हैं। अमिताभ बच्चन के रूप में विजय कपूर, राखी के रूप में प्रतिमा कपूर, अजय कपूर के रूप में Akshay Kumar, जूही चावला के रूप में प्रीति कपूर पुरोहित, निशा थापर कपूर के रूप में Karishma Kapoor, राजेश पुरोहित के रूप में मोहनीश बहल, सिमोन सिंह से के रूप में प्रिया कपूर, जगमोहन थापरी के रूप में आलोकनाथ लड्डू के रूप में शक्ति कपूर, Ashish Vidyarthi के रूप में हरि सिंह, पुलिस इंस्पेक्टर स्वर्ण विजय सेंगिल के रूप में भारत सक्सेना, अवतार गिल के रूप में विवेक खन्ना और ब्रजभान ब्रज सिंह के रूप में अनंग देसाई, कुनिका स्वीटी आंटी के रूप में सुनील शेट्टी खुद के रूप में विशेष उपस्थिति रमेश के रूप में ब्रजेश हिरजी स्टाल मालिक हैं। मुल मुल्कत गाने में नगमा खुद के रूप में उपस्थिति हैं। Akshay Kumar का जन्म 9 सितंबर उन्नीस सौ सड़सठ को अमृतसर, पंजाब में हुआ था, जिनका असली नाम राजीव हरिओम भाटिया है। वह एक मशहूर फ़िल्म अभिनेता होने के साथ साथ वे निर्माता और मार्शल आर्ट्स में भी परंपरागत हैं। प्यार से लोग उन्हें अक्की भी कहते हैं। Akshay Kumar ने 125 के ऊपर फ़िल्मों में काम किया है। उन्हें कई बार उनकी फ़िल्मों के लिए फ़िल्म फेयर अवार्ड से नामांकित किया गया है, जिसमें दो बार उन्होंने एक पुरस्कार जीता है। हिंदी फ़िल्म इंडस्ट्री में वो लंबे समय से काम कर रहे हैं और अपने अनुशासित स्वभाव और दिनचर्या के लिए भी जाने जाते हैं। खिलाड़ियों के खिलाड़ी नाम से मशहूर Akshay Kumar यानी अपनी फ़िल्मों में ज़्यादातर स्टंट स्वयं ही करते हैं। Akshay Kumar का जन्म अमृतसर में हुआ था। उनके पिता हरिओम भाटिया मिलिट्री ऑफिसर थे। उनकी माता का नाम अरुणा भाटिया है। अक्षय की एक बहन है जिनका नाम अलका भाटिया है। और अगर इनके पढ़ाई की बात की जाए तो उनकी स्कूली पढ़ाई डॉन बॉस्को स्कूल में हुई और आगे की पढ़ाई मुंबई के गुरु नानक खालसा कॉलेज से हुई है। भारत में ताइक्वांडो में ब्लैक बेल्ट हासिल करने के बाद अक्षय ने थाईलैंड के बैंकॉक में मार्शल आर्ट की पढ़ाई की है। वहां से वापस लौटने के बाद Akshay Kumar ने अपना फ़ोटो शूट कराया, जिसके बाद उन्हें फ़िल्म दीदार के लिए साइन किया गया था। Akshay Kumar की शादी राजेश खन्ना और डिम्पल कपाड़िया की बेटी ट्विंकल खन्ना से हुई है। उनके दो बच्चे भी हैं, जिनका नाम आरव और लड़की नितारा हैं। अगर इनके करियर की बात की जाए तो Akshay Kumar मुख्य अभिनेता के तौर पर अक्षय के करियर की शुरुआत सौगंध फिल्म से हुई है। इसके पहले भी मार्शल आर्ट से प्रशिक्षक के रोल में उन्हें आज भी मौका मिला, लेकिन उनमें उनकी बिना श्रेय भूमिका की शुरुआती दौर में उनकी फिल्मों को खास प्रतिक्रिया नहीं मिली, लेकिन उनकी खिलाड़ी सीरीज की फिल्मों में उन्हें बॉलीवुड का खिलाड़ी कुमार बना दिया। पॉपुलर शो में मैन वेज वर्ल्ड में बॉलीवुड के स्टंटमैन यानी खिलाड़ी Akshay Kumar बेयर ग्रिल्स के साथ जंगलों का सफ़र और एडवेंचर्स करते नजर आएंगे। 11 सितंबर 2020 को इस शो का प्रसारण डिस्कवरी चैनल में किया जाएगा। आपको बता दें कि इससे पहले प्रधानमंत्री मोदी जी और साउथ के सुपरस्टार रजनीकांत भी बेयर ग्रिल्स के साथ जंगलों का एडवेंचर भरा सफ़र चुनेंगे। 4 सितंबर 2020 को Akshay Kumar ने पीएम मोदी जी के साथ मिलकर आत्मनिर्भर भारत के तहत गेमिंग एफ ए यू जी की घोषणा की है। ये गेमिंग बहुत ही जल्द इंडिया में लॉन्च होने वाला है। Akshay Kumar की अगर गर्लफ्रेंडों की बात की जाए तो पहली गर्लफ्रेंड पूजा बन्ना है। कहा जाता है कि फिल्मों में आने से पहले अक्षय का अफेयर उस दौर की मशहूर मॉडल पूजा बत्रा के साथ था। यह तक कि दोनों की सगाई भी हो चुकी थी, लेकिन फिल्मी दुनिया का चकाचौंध असर इस रिश्ते पर पड़ा और दोनों अलग हो गए। उपसा रेखा से भी रहा अफेयर। अपनी हर उम्र हीरोइन से रोमांस करने के लिए मशहूर Akshay Kumar के अफेयर के चर्चे बॉलीवुड की एवरग्रीन हीरोइनों रेखा के साथ भी सुनाई दिया। माना जाता है कि फिल्म खिलाड़ियों का खिलाड़ी की शूटिंग के दौरान दोनों एक दूसरे से काफ़ी करीब आ गए थे। रेखा उम्र में अक्षय से काफ़ी बड़ी थी, जिस वजह से यह अफेयर काफ़ी कंट्रोवर्शियल रहा। हालांकि रेखा और अक्षय दोनों ने ही इस बारे में मीडिया में हमेशा कुछ कहने से बचते हुए नजर आए। रवीना के भी दीवाने रह चुके हैं खिलाड़ी Akshay Kumar. Shilpa Shetty से पहले Akshay Kumar का अफेयर बॉलीवुड एक्ट्रेस रवीना टंडन के साथ था। रवीना टंडन अपने दौर की बेहद ग्लैमरस हीरोइनों में फेहरिस्त में शामिल थी। यह भी कहा जाता है कि जिस समय अक्षय रवीना को ट्रेड कर रहे थे, ठीक उसी समय वो Shilpa Shetty को भी डेट कर रहे थे। शायद इसी वजह से रवीना ने अक्षय से अपने रिश्ते को ख़त्म करना ही बेहतर समझा और दोनों की राहें एक दूसरे से जुदा हो गईं। नब्बे के दशक में शिल्पा से था अफेयर। ट्विंकल खन्ना से शादी करने से पहले अक्षय का अफेयर Shilpa Shetty के साथ था। नब्बे के दशक में Akshay Kumar और Shilpa Shetty बॉलीवुड के हॉट कपल्स में से शुमार थे। शिल्पा ने एक इंटरव्यू में खुद यह बात मानी थी कि उन्होंने अक्षय से मंगनी कर ली थी, लेकिन अक्षय के दिल फेंक रवैये की वजह से दोनों के रिश्तों में दरार आ चुकी थी। रेखा के बाद प्रियंका चोपड़ा के साथ कंट्रोवर्शियल इश्क। ऐसा माना जाता है कि अक्की शादी के बाद सुधर गए, लेकिन उनका सबसे कंट्रोवर्शियल अफेयर भी शादी के बाद हुआ। फिल्म अंदाज की शूटिंग के दौरान अभिनेत्री प्रियंका चोपड़ा के साथ उनका अफेयर काफ़ी परवान चढ़ा, जिसकी भनक पत्नी ट्विंकल तक भी पहुंच गई, जिसके बाद अक्षय और ट्विंकल के बीच मनमुटाव की खबरें आई, लेकिन अपने परिवार के खातिर अक्षय इस रिश्ते से बाहर निकल गए। पहले प्रेमिका, बाद में पत्नी बनी ट्विंकल खन्ना। 17 जनवरी 2001 को ट्विंकल खन्ना के साथ शादी के बंधन में बंधे Akshay Kumar आज एक खुशहाल शादीशुदा जिंदगी जी रहे हैं, लेकिन बहुत कम लोग ये बात जानते हैं कि अक्षय ट्विंकल खन्ना से शादी करने के मूड में नहीं थे, लेकिन ट्विंकल की मां डिम्पल कपाड़िया के दबाव के आगे Akshay Kumar को झुकना पड़ा। आखिरकार दोनों ने शादी कर ली। दोनों के दो बच्चे भी हैं। शादी के बाद अक्षय ने अपनी प्ले बॉय इमेज छोड़ दी और आज दोनों खुशहाल जिंदगी बिता रहे हैं। Akshay Kumar की पॉपुलर फिल्में खिलाड़ी, बेबी, पैडमैन, टॉयलेट एक प्रेम कथा, केसरी आदि फिल्में हैं। जूही चावला की बात की जाए तो जूही चावला एक भारतीय फिल्म एक्ट्रेस, मॉडल, फिल्म निर्माता हैं। उन्नीस सौ चौरासी मिस इंडिया सौंदर्य पृष्ठ के विजेता हैं। जूही चावला ने एक एक्टिंग करियर में दो फिल्म फेयर पुरस्कार भी अपने नाम कर चुकी हैं। चावला ने बंगाली, पंजाबी, मलयालम, तमिल, कन्नड़ और तेलुगु भाषा फिल्मों के अलावा मुख्य रूप से हिंदी भाषा फिल्मों में काम किया है। जूही चावला मध्य अस्सी नब्बे के दशक की प्रसिद्ध एक्ट्रेस रह चुकी हैं और साथ ही अपने कॉमेडिक समय और जीवंत स्क्रीन पर व्यक्तिगत के लिए प्रशंसा प्राप्त की है। अगर इनके जीवन की बात की जाए तो जूही चावला का जन्म तेरह नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को लुधियाना, पंजाब में हुआ था। जूही चावला के पिता पंजाब और ममता गुजराती हैं, माता इनकी गुजराती हैं। उनके पिता भारतीय राजस्व सेवा आईआरएस के अधिकारी थे। उन्होंने पोर्ट कॉन्वेंट स्कूल मुंबई से अपनी स्कूली शिक्षा पूरी की है और एचआर में विशेषता के साथ मुंबई के सिडनहम कॉलेज से स्नातक की डिग्री हासिल की है। पढ़ाई खत्म हो करने के बाद जूही चावला ने वर्ष उन्नीस सौ चौरानबे में मिस इंडिया प्रतियोगिता में हिस्सा लिया और अपने किताब नाम किया था। साथ ही उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में सर्वश्रेष्ठ कॉस्ट्यूम पुरस्कार भी जीता। इनकी शादी जूही चावला की धड़ी बिजनेसमैन जय मेहता से हुई है। उनके दो बच्चे हैं, अर्जुन और जाह्नवी कपूर। जय मेहता और Juhi Chawla Indian Premier League team Kolkata Knight Riders के सह मालिक हैं, जिन्होंने शाहरुख खान के साथ अपनी कंपनी रेड मिर्च एंटरटेनमेंट के साथ भागीदारी की है। इनके भाई बॉबी चावला लाल मिर्च एंटरटेनमेंट के सीईओ थे। अगर इनके करियर की बात की जाए तो जूही चावला ने अपने करियर की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ छियासी में फिल्म संतुलन से की थी। हालांकि ये बिग फिल्म बिग बॉक्स पर सफल नहीं हो पाई। इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में जूही चावला ने कन्नड़ सिनेमा की फिल्म प्रेमलोक से की। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही और जूही चावला को काफ़ी सराहना मिली। इसके बाद जूही चावला को वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में फिल्म कयामत से कयामत तक फिल्म मिली। इस फिल्म में जूही चावला के साथ आमिर खान की जोड़ी बड़े पर्दे पर नजर आई और फिल्म ज़बरदस्त हिट साबित हुई और इसके बाद जूही चावला ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। जूही चावला उन्नीस सौ चौरासी में मिस इंडिया की किताब हासिल कर चुकी हैं और साथ ही वह उन्नीस सौ चौरासी में मिस यूनिवर्स बेस्ट कॉस्ट्यूम का भी अवार्ड जीत चुकी हैं। जानवर मूवी में Karishma Kapoor ने भी अपने अभिनय को बखूबी निभाया है। अगर इनके जन्म की बात की जाए तो इनका जन्म 25 जून 1974 को एक भारतीय अभिनेत्री हैं जो हिंदी।